हेलो गाइस, मैं आप लोग के लिए एक न्यू Drama लेकर आ गई हूँ, जिसके स्टार्टिंग में हमें हमारे मेन लीड कैरेक्टर दिखाए जाते हैं जो दोनों सोए होते हैं, पर ये दोनों एक साथ बस एक कॉन्ट्रैक्ट की वजह से होते हैं। वो कॉन्ट्रैक्ट फीमेल लीड गुशैन की तरफ से होता है, क्योंकि उसका भाई एक्सीडेंट की वजह से हॉस्पिटल में एडमिट होता है, ना ही उसको होश आ रही होती है, उसको पैसों की भी बहुत ज्यादा जरूरत होती है। पर गुशैन के पास तो इतने पैसे नहीं होते, इसी वजह से उसने शेंगशिंग के साथ मैरिज कॉन्ट्रैक्ट किया होता है कि वो उसके भाई की हर जरूरत को पूरा कर सके। शेंगशिंग जब सुबह में उठता है तो गुशैन के साथ बात वगैरह कर रहा होता है कि मिसेस शेंग उठ गई, पर गुशैन उठने के बाद कहने लगते हैं कि उठ तो गई हूँ, पर तुमने बात की थी कि तुम मेरे भाई के हॉस्पिटल के सारे खर्चे उठाओगे, तो अभी मुझे जरूरत है तो तुम क्या मुझे दे सकते हो? एक पेज पर लिख के भी देती है, पर शेंगशिंग उसके हाथ से वो पेज गुस्से में पकड़ता है, जिसकी वजह से उसके हाथ पर भी चोट लग जाती है। और इसी तरह वो अपनी कंपनी में भी जाता है। वहाँ उसका हाथ देख उसका फ्रेंड पूछने लगता है कि तुम्हें यहाँ पर क्या हुआ, तो वो उसे कुछ भी नहीं बताता। और हमें गुशैन दिखाई जाती है जो अपने हस्बैंड की कंपनी में जॉब करती होती है और कंपनी में आ रही होती है, तभी वो एक लड़की को कुलीग पर चीखते हुए देख रही होती है। वो कुलीग उसे काफी रोकने की कोशिश कर रही होती है, पर उसे एक भी ड्रेस पसंद नहीं आता, इसी वजह से वो अपना फोटोशूट छोड़कर जा रही होती है। वो जब लड़की पीछे से रोकते हुए गलती से सो जाओ जाओ का हाथ पकड़ लेती है, सो जाओ को ये पसंद नहीं होता तो वो उसके मुंह पर एक थप्पड़ लगाती है। ये सब खड़े होकर गुलशन देख रही होती है और कहने लगती है कि तुम कौन होती है उसको थप्पड़ लगाने वाली। तो आगे से सो जाओ कहने लगती है कि पहली बात तो ये बताओ तुम कौन हो और तुम्हें नहीं पता कि मैं कितनी बड़ी एक्टर हूँ। पर फिर भी गुशाओ उसके मुँह पर एक थप्पड़ लगाती है और उस थप्पड़ के बाद तो वो इतना गुस्सा करने लगती है गुशाओ पर, कहने लगती है कि मैं जाकर कंपनी के सीईओ को बताती हूँ कि तुमने मेरे साथ क्या किया और तुम अपने आप को समझती क्या हो। तो गुशान कहने लगती है कि कुछ समझती तो नहीं हो, बस इस कंपनी की एडिटर हूँ, और हाँ अगर तुम बताना चाहती हो तो बता दो, मैं भी ये सीसीटीवी फुटेज दिखा दूंगी उन्हें कि तुमने पहले कुलीग पर हाथ उठाया था, जिसकी वजह से मैंने तुम पर हाथ उठाया। उसकी इस बात को सुनकर वो वहाँ से चली जाती है और गुशैन के इस एक थप्पड़ के बाद उसको एक कॉल आती है और उसे वो कहने लगता है कि तुम्हें पता नहीं तुम इस कंपनी से निकल सकते हो, तुमने ये क्या हरकत की है। पर गुशैन को जरा भी फर्क नहीं पड़ता, वो अपनी उसी फ्रेंड कुलीग को लेकर वहाँ से लेकर कंपनी के सीईओ शेंगशिंग के पास जाने लगती है। पर वो लड़की लिफ्ट में ही इतनी बातें गुशैन को बताने लगती है कि शेंगशिंग तो जरा अच्छा नहीं है, देखना वो जरा भी इंसाफ नहीं करेगा, उसने हमें ही गलत बोलना है। पर इतने में पता लगता है कि शेंगशिंग तो उनके बिल्कुल पीछे होता है, वो सारी बातें सुन रहा होता है। ये देखकर तो उस बेचारी लड़की की तो हालत ही खराब हो जाती है। और शेंगशिंग के पास जब पहुंच जाते हैं तो गुशैन उसको जाकर बताने लगते हैं कि जो आपने यहाँ पर सुजाओ एक्टर बुलाई थी ना, उसने हम पर हाथ उठाया है। शेंगशिंग तो ये सुनकर हो जाता है कि गुशैन तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं, कहाँ उसने मारा है। पर आगे से गुशैन कहने लगती है कि मुझे नहीं मारा, इसको मारा है। और फिर वो लड़की भी उस बारे में बताने लगती है। फिर शेंगशिंग कहने लगता है कि तुम बाहर जाना, मैं जरा गुशैन से अकेले में बात करना चाहता हूँ। और गुशैन से उसने अकेले में क्या ही बात करनी, तो उसके बहुत ज्यादा क्लोज आने लगता है और एक मैगजीन को पीछे से उठाकर उससे बातें करने लगता है और कहने लगता है कि कोई लड़की तुम्हारे सामने मेरी बुराइयां कर रही हो और तुम क्या सिर्फ उसको चुप करके सुनती रहोगी। और फिर हमें दूसरी तरफ सुझाव दिखाई जाती है जो शेंगशिंग के ऑफिस की तरफ ही आ रही होती है। तभी वो बाहर से देखती है कि गुशैन जो शेंगशिंग के पास बैठ के उसके हाथ को देख रही होती है, उसके हाथ पर पट्टी वगैरह कर रही होती है और ये सब सुझाव को देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा होता। और शेंगशिंग से आके कहने लगती है कि क्या ये मुझसे माफी मांगने के लिए आई है। और गुशैनशी के पास जाकर बैठ जाती है, उसके साथ बहुत ज्यादा चिपकने लगती है। पर शेंशी भी उसको अपने से दूर नहीं करता ताकि गुशैन के देखकर जेलस हो।
और सुजाओ तो फुल कड़वी कड़वी बातें गुशैन को सुनाने लगती है। गुशैन उसकी कोई भी बात का कोई भी जवाब नहीं देती, बल्कि चुप करके वहाँ से उठकर चली जाती है। और साथ ही साथ उसने गुशैन को इसी हरकत की वजह से अपनी कंपनी से भी निकाल दिया था। जाते हुए गुशैन की आंखों में आंसू आ जाते हैं। ऊपर से ये सब शैनशिंग देख रहा होता है। और फिर शैंगशी सुजाओ के साथ एक जगह पर आता है, वहाँ पर गुशैन भी आई होती है। शैनशिंग गुशैन को फुल जेलस करवाने के लिए सुजाओ के साथ काफी अच्छे से बात कर रहा होता है, क्योंकि वो भी चाहता था कि गुशैन उससे प्यार करे जिस तरह वो उससे प्यार करता है। पर गुशैन को जरा भी असर नहीं होता, वो उसकी तरफ देखती तक भी नहीं है। यह देखकर शैंगशी वहाँ से उठकर चला जाता है। एक लड़की सुजाओ के कहने पर गुशैन के करीब आती है और आकर उससे बात वगैरह करने लगती है और खुद ही अपने हाथ पर गर्म चीज गिराकर कहने लगती है कि तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो, तुमने मेरे ऊपर ये क्यों गिराया। पर आगे से गुशैन कहने लगती है कि मैंने तुम्हारे साथ ऐसा कुछ भी नहीं किया और मैं क्यों करूंगी तुम्हारे साथ ऐसा। इन दोनों की ये वाली लड़ाई देखकर शैनशिन गुशैन को वहाँ से लेकर चला जाता है। बाहर जाकर उसको उसके गले से पकड़ के कहने लगता है कि तुम यहाँ पर आई क्यों, तुमने यहाँ पर क्या क्या करना था। और फिर उसको पकड़कर एक जगह पर ले जाता है, बेड पर जाकर फेंक देता है। तो गुशैन कहने लगती है कि मैं अपने काम के लिए यहाँ पर आई हूँ और मुझे अपना काम बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं क्यों किसी को हर्ट करूंगी और मेरे लिए मेरा पैसा बहुत इंपॉर्टेंट है। तो शैनशिंग उसकी ये बातें सुनकर वहाँ से चला जाता है और उसको वही वाली सारी बातें याद आ रही होती है शैनशिंग की कि मैं तुम्हें बिल्कुल भी लाइक नहीं करती, बल्कि मैं तो चैंगची को लाइक करती थी, पता नहीं तुम कहाँ से आ गए और मैं बता दूं कि मैं हमेशा उसको ही लाइक करती रहूंगी, तुम्हें कभी भी लाइक नहीं करूंगी, ना ही तुम मुझे कभी पसंद आओगे। यही बातें सोचकर वो गुस्से में अपना मोबाइल तक तोड़ देता है। और गुशैन दिखाई जाती है जिसको गोएन का मैसेज आता है कि मैं कल आ रही हूँ, क्या तुम मुझे मिस कर रही हो। उसका ये मैसेज देखकर तो गुशैन काफी खुश हो जाती है। नेक्स्ट डे गुशैन दिखाई जाती है जो शैनशिंग के लिए खुद खाना लेकर जाती है। शैनशिंग तो ये देखकर खुश हो रहा होता है कि मेरी वाइफ मेरे लिए खाना लेकर आई है, पर उसको इस बात का तो बाद में पता लगता है कि गोएन आ रही है और गोएन वही वाली लड़की होती है जिसका फ्यूचर हस्बैंड ही गुशैन का क्रश होता है और वो उसको ही लाइक करती होती है, पर शैनशिंग को वो जरा भी पसंद नहीं होता। अब शैनशिंग उसका नाम सुनकर क्या करता, गुस्से में अपने काम के लिए घर से चला जाता है। और शैनशिंग एक जगह पर रेस्टोरेंट में दूसरी कंपनी के साथ डिनर पर आया होता है और उसी जगह पर गुशैन भी अपनी फ्रेंड के साथ खाने के लिए आई होती है। तभी गुशैन वॉशरूम यूज करने के लिए जाती है तो वॉशरूम से बाहर निकलते हुए उसको एक जानने वाला मिल जाता है जो शैंगशिंग के पास ही आया होता है डिनर के लिए। वो गुशैन के काफी ज्यादा क्लोज हो रहा होता है। ये पीछे से शैंगशिंग भी देख लेता है। उसके जाने के बाद शैंगशिंग उसको सामने खड़े होकर कॉल कर रहा होता है और पूछा होता है कि तुम कहाँ पर हो। वो भी बता देती है कि मैं फ्रेंड के साथ डिनर पर आई हूँ। तो आगे से उसको शैंगशिंग पकड़ के कहने लगता है कि तुम यहाँ पर डिनर के लिए आई हो, मैं तो कुछ और ही देख रहा हूँ। और गुशैन वहाँ से जाने लगती है तो शैंगशिंग उसको पकड़ के कहने लगता है कि ये मत भूलना कि तुम अभी मेरी वाइफ हो। तो गुशैन कहने लगती है कि ये मैं कैसे भूल सकती हूँ, और अगर अच्छे से याद रखवाना चाहते हो तो तुम मुझे लोगों के सामने क्यों नहीं बता देते कि मैं तुम्हारी वाइफ हूँ। ये बात सुनकर शैंगशिंग वहीं पर चुप हो जाता है और गुशैन वहाँ से चली जाती है। शैंगशी जब जाकर डाइनिंग टेबल पर दोबारा से बैठता है तो वो जो आदमी बाहर गुशैन से मिलकर आ रहा होता है वो सबके सामने बताने लगता है कि मैं तो बाहर गुशैन से मिला था, वो अभी भी वैसी ही प्यारी है जैसे पहले थी। पर ये बातें उसकी शैंगशिंग को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही होती। वो उसके साथ बैडमिंटन खेलने के लिए जाता है पर खेलने के बहाने उसको काफी मारता है। और शैंगशी जब घर की तरफ जा रहा होता है तो उसको मैसेज आता है कि गुएन घर पर पहुंच गई है। ये मैसेज देखते साथ ही वो जल्दी से कार को रुकवाता है और अपने दोस्तों को रास्ते में छोड़कर खुद वहाँ से जाने लगता है। गुशैन दिखाई जाती है जो घर की तरफ अकेले आ रही होती है, तभी उसका सामना रास्ते में वांग चाहिए से हो जाता है, जिसको पता होता है कि ये शैंग की वाइफ है। तो कार से आकर कहने लगती है कि तुम्हारे साथ शैंग क्यों नहीं है, वो कहाँ पर है, कहीं तुम्हें उसने अकेला तो नहीं छोड़ दिया। तो आगे से गुशैन कहने लगती है कि नहीं नहीं वो काम में थोड़ा बिजी था इसलिए मैं खुद ही आ रही हूँ। इतने में पीछे से शैंग आ जाता है और आकर कहने लगता है कि गुशैन तुम अकेले क्यों आ गई, मैंने तुम्हें कहा था ना वहाँ पर खड़े रहना, मैंने आ ही जाना था ना, चलो कोई बात नहीं, अगर तुम आ गए हो तो अंदर तक हम इकट्ठे चलते हैं। उन दोनों को इस तरह साथ में देखकर वांग चाहिए को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और शैंगशी जाते हुए उसको और भी थोड़ा बेइज्जत करते हुए कहने लगता है कि ये कार तो मुझे देखी देखी लग रही है, और अपने फ्रेंड से कहने लगता है कि अच्छा अच्छा तुम ये कार मुझसे सुबह में लेकर गए थे ना। ये बात कहकर वो वहाँ से चला जाता है, पर उसकी फ्रेंड की तो पीछे से वांग जाइए से शामत आ जाते हो, कहने लगती है कि तुम एक कार भी अफोर्ड नहीं कर सकते, तुम इसकी कार क्यों लेकर आए। तो वह कहने लगता है कि मैंने अपनी कार को सॉरी सेल कर दिया था जिसकी वजह से मैं इसकी कार को लेकर आया हूँ। जैसे घर की तरफ गुशैन शैंगशिंग के साथ जा रही होती है वैसे उसका सामना आगे से गुएन से हो जाता है और साथ ही उसका फ्यूचर हस्बैंड चैंगची भी होता है। चैंगची गुशैन को देखकर गुशैन से मिलने के लिए आ रहा होता है, आखिर वो हाई स्कूल के फ्रेंड्स जो होते हैं। पर शैंगशी उसके आगे से गले मिल जाता है और कहने लगता है कि ये तुम्हारा अब्रॉड नहीं है जो तुम किसी के भी गले मिल सकते हो, ये मेरी आखिर वाइफ है। इस बात पर सब हंसने लगते हैं और शैंगशिंग उनको दिखाने के लिए गुशैन के काफी ज्यादा क्लोज आ रहा होता है ताकि चैंगचिंग उससे दूर रहे। और वो दोनों जब अंदर चले जाते हैं तो पीछे से शैंगशी गुशैन को पकड़ लेता है और कहने लगता है कि अंदर जाके कुछ भी ऐसा मत करना जिससे सबको तुम पर शक हो। और जब सब लोग डाइनिंग टेबल पर बैठे होते हैं तो उसकी मॉम भी आ जाती है वहाँ पर। सब लोग मॉम मॉम कह रहे होते हैं और शैंगशी की मॉम के एटीट्यूड को देखकर लग रहा होता है कि गुशैन उन्हें जरा भी नहीं पसंद। और शैंगशी जो देखता है कि गुशैन का कुछ ज्यादा ही गला नजर आ रहा है तो वो उसकी शर्ट को ठीक करने लगता है और गुआन चैंगची को खाना डालकर देने लगती है तो वो उसमें उसको सी फूड देने लगती है। तो ये देखकर गुशैन जल्दी से कहने लगती है कि इसको सी फूड से एलर्जी है तो नहीं देना चाहिए। गुशैन की ये बात सुनकर सब लोग उसको देखने लगते हैं। तो गुशैन कहने लगती है कि हमने हाई स्कूल एक साथ पढ़ा और हम एक दूसरे को जानते भी तो हैं। पर शैंगशी उसको चुप करवाने के लिए उसके मुंह में खाना डाल देता है और वांग जाई जो इन सारी बातों को नोट कर रही होती है और गुआन गुशैन को वहाँ से लेकर चली जाती है कि मैं तुम्हारे लिए कुछ गिफ्ट्स लेकर आई हूँ और वो उसको रूम में लेकर बैठ जाती है और उसको उसके लिए लाया हुआ गिफ्ट दिखाने लगती है और साथ ही साथ पूछने लगती है कि शैंगशी तुम्हारे साथ कैसा है, मुझे तो तुम दोनों का कपल बहुत ही ज्यादा अच्छा लगता है, ऐसा लगता है कि तुम दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हो। और हमें गुशैन की साइड का फ्लैशबैक दिखाया जाता है जिसमें वो अपने छोटे भाई के साथ आ रही होती है अपनी मॉम की तरफ और मॉम से आके कहने लगती है कि मैं और मेरा भाई हम आपके लिए पैसे वगैरह कमाएंगे। पर तभी गुशैन को पता लगता है कि उसकी मॉम ने तो शैंगशी की मॉम को गुशैन को दे दिया है और वो कहने लगती है कि आखिर हम आपके रिलेटिव्स हैं तो हम इसका अच्छे से ख्याल रखेंगे। ये कहकर वो गुशैन को वहाँ से उठाकर लेकर जाने लगती हैं। शैंगशी और गुशैन दिखाए जाते हैं जो मॉम के घर से वापस आ जाते हैं। घर आकर भी शैंगशी गुशैन के साथ बैठकर खाने लगता है। तभी खाते हुए गुशैन को अपना फ्लैशबैक याद आता है जिसमें उसकी माँ उससे कह रही होती है कि तुम्हारी मैंने शादी शैंग से कर देनी है। पर इस बात पर शैंगशी नहीं मारी होती है, कह रही होती है कि मॉम आपने कभी मेरी चॉइस का पूछा, कभी पूछा कि मैं क्या चाहती हूँ। तो उसकी मॉम कहने लगती है कि तुम्हें पैसा चाहिए ना, और शैंशी के पास बहुत पैसा है, तुम जब उससे शादी कर लोगी तो वो सब तुम्हारा होगा। पर ये बात शैंशी को जरा अच्छी नहीं लगती और वहाँ से रोते हुए जा रही होती है। और हमें और हमें शैंशी दिखाया जाता है जो अपने ऑफिस से वापस आता है, पर तभी वो गुशैन को किसी से बात करते हुए सुनता है तो चुप करके उसकी बातें सुन रहा होता है। गुशैन कॉल पे कह रही होती है कि अच्छा अभी भी मेरे भाई को हॉस्पिटल में चेकअप के लिए और भी पैसे चाहिए, पर गुशैन के पास पैसे नहीं होते, ना ही उसने शैंशी से मांगे होते हैं। तो वो कहने लगती है कि मैं जल्दी तुम्हें पैसे दे दूंगी। ये कहकर जब कॉल कट कर देती है तो शैंशी भी अंदर आ जाता है। शैंशी को देखकर गुशैन वहाँ से उठकर चली जाती है। दोनों जब बैठकर इकट्ठे खा रहे होते हैं तब भी शैंशी उसके अकाउंट में कुछ पैसे ट्रांसफर कर देता है ताकि वो अपने भाई का अच्छे से ट्रीटमेंट करवा पाए और वहाँ से उठकर चला जाता है। शैंशी हमें मीटिंग में दिखाया जाता है। मीटिंग में वो सब पर काफी ज्यादा गुस्सा कर रहा होता है। दूसरी तरफ गुशैन दिखाई जाती है जो हॉस्पिटल में अपने भाई से मिलने के लिए जाती है। भाई जो कोमा में होता है उसको देखकर उसको सारे फ्लैशबैक याद आ रहे होते हैं कि किस तरह मुझे मेरी ही शादी से भगा कर लेकर जा रहा होता है, पर जब मेरा एक्सीडेंट होने लगता है तो मुझे साइड पे करके खुद कार के आगे आ जाता है। यही सोच सोच कर शैंशी बहुत ही ज्यादा रो रही होती है। और शैंशी जो अपने ऑफिस में होता है उसको शैंशी की इस बात पर गुस्सा आ रहा होता है कि वो चैंगची के लिए शॉपिंग करने के लिए क्यों जा रही है। इसी बात पर वो मुंह बनाकर बैठा होता है। तभी वहाँ पर सुजाओ आ जाती है। सुजाओ आकर शैंशी के साथ काफी फ्री हो रही होती है और उससे कहने लगती है कि मैंने तुम्हें एक जगह पर लेकर जाना है, पर शैंग उसको साफ मना कर देता है। पर फिर से सुजाओ उसे रोक कर कहने लगता है कि तुमने किस टाइम जाना है, तो वो उसे बताने लगती है कि मैंने इस टाइम जाना है। शैंग कहने लगता है कि तुम्हारे पास कपड़े नहीं होंगे ना, चलो हम शॉपिंग के लिए चलते हैं। और शैंग सुजाओ को लेकर उसी जगह पर पहुंच जाता है जहाँ पर गुशैन आई होती है। गुशैन पहले तो शैंशी को देखती है पर उस पर कोई भी रिएक्ट नहीं करती और चुप करके बैठी होती है, डिजाइन को देख रही होती है। पर शैंग सुजाओ को ड्रेसेस वगैरह देखने के लिए भेज देता है, खुद शैंशी के पास आकर बैठ जाता है, उससे आकर बातें वगैरह करने लगता है और उसको जेलस फील करवा रहा होता है कि मैं सुजाओ के साथ आया हूँ। और ये सब खड़े होकर पीछे से सुजाओ देख रही होती है और फिर आकर शैंग से कहने लगती है कि जो मैं देखना चाहती हूँ ये मुझे दिखा नहीं रही, हर चीज को कह रही है कि आउट ऑफ स्टॉक हो चुकी है। पर शैंग भी आगे से गुशैन को तंग करने के लिए कह देता है कि कोई बात नहीं, हम अगली जगह पर चले जाते हैं। ये कहकर उसको वहाँ से ले जाता है। जैसे ही रास्ते में जा रहा होता है तो उसको अपनी कार से बाहर निकाल देता है, खुद अकेला वहाँ से चला जाता है। और गुशैन दिखाई जाती है जो चुप करके एक जगह पर खड़ी होती है तो शॉ वाली उससे आके कहने लगती है कि ये तुम्हारा हस्बैंड था ना, और ये कैसे किसी और लड़की के साथ आ सकता है। और फिर कहने लगती है कि तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है, कुछ नहीं होता। और फिर जब गुशैन घर पर पहुंच जाती है तो वो घर पर बैठकर गुआन से वीडियो कॉल पर बात कर रही होती है, साथ में चैंगची भी बैठा होता है। और शैंग दिखाया जाता है जो सबके साथ एक जगह पर पार्टी पर गया होता है। सभी पार्टी को एंजॉय कर रहे होते हैं पर एक एक करके सबकी वाइफ्स की कॉल आ रही होती है और वो उससे पूछ रही होती है कि तुम कहाँ पर हो। शैंशी को ये देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा होता है कि सबकी वाइफ्स उन्हें कॉल कर रही हैं पर मेरी वाइफ ने तो मुझे कॉल तक भी नहीं की, उसने तो मुझसे पूछा भी नहीं मैं कहाँ पर हूँ। यही सोच सोच कर वो इतनी ज्यादा ड्रिंक करके घर पर आ जाता है। घर पर आकर देखता है कि गुशैन तो उसके आने से पहले ही सोई हुई है।
उसे सोए हुए देखकर उसके पास बैठकर बातें वगैरह करने लगता है। फिर जब उसका पर्स देखता है कि साइड में पड़ा हुआ है तो उसके पर्स को पकड़ के अपने साथ लगाकर सो जाता है। और सुबह में जब गुशैन उठती है तो देखती है कि वो तो नीचे जमीन पर सोया हुआ है और जैसे उसके हाथ में अपना पर्स देखते हैं तो उसको निकालने की काफी ज्यादा कोशिश करती है, पर उसने इतनी ज्यादा सख्ती से पकड़ा होता है कि उसे निकाला भी नहीं जा रहा होता। फिर उसको गुदगुदी वगैरह करने लगती है जिसकी वजह से वो थोड़ा पर्स को छोड़ देता है। और गुशैन अब की बार जब उससे पर्स पकड़ने लगती है तो शैंगशी अपनी तरफ उस पर्स को खींचते हुए कहने लगता है कि ये मेरी वाइफ का है, तुम मुझसे क्यों ले रही हो। और इसी में इन दोनों के दरमियान एक्सीडेंटली किस हो जाती है। गुशैन तो इस किस के बाद फौरन जल्दी से वहाँ से भाग जाती है, पर शैंगशी तो इस किस के बाद काफी खुश होता है। और जब गुशैन अपने काम पर भी होती है तो उस पर्स को पकड़ते हुए उसे वही वाला मोमेंट याद आ रहा होता है। उन्हीं बातों में खोई होती है तभी उसके पास उसका कंपनी का बॉस आता है और आकर कहने लगता है कि हमारी कंपनी ने डिसाइड किया है कि हम अब लोगों के इंटरव्यूज वगैरह करेंगे और वो भी एक्टर्स के साथ साथ कंपनी के प्रेसिडेंट्स वगैरह को भी। तो वो पहले जिस कंपनी के प्रेसिडेंट का नेम लेता है वो शैंग का नेम लेता है। शैंग का नेम सुनते साथ ही गुशैन बिल्कुल ही शॉक हो जाती है। और फिर हमें शैंगशी की कंपनी दिखाई जाती है। कंपनी में उन्हीं इंटरव्यू वालों की तरफ से कॉल आई होती है और स्टाफ को उनसे बात करते हुए शैंगशी का फ्रेंड सुन लेता है और कहने लगता है कि तुम लोग इसको हाँ कर दो, क्योंकि वो पहले हाँ नहीं कर रही होती, क्योंकि उनको पता होता है कि शैंगशी नहीं मानेगा, पर उसके फ्रेंड को भी पता होता है कि ये तो उसकी कंपनी है तो ये जरूर जाएगा। और इधर जो अपने ऑफिस में बैठा शैंगशी अभी तक गुशैन के ख्यालों में होता है, तभी वो लड़की मिस्टर शैंग को आकर बताने लगती है कि आपका एक जगह इंटरव्यू है और वो उस कंपनी का नेम भी बताती है। कंपनी का नाम सुनते साथ ही शैंग उसी टाइम मान जाता है, कहने लगता है कि हाँ हाँ बताओ किस टाइम पर है। और इसी तरह अगले सीन में शैंग गुशैन की कंपनी पर पहुंच जाता है और मिस्टर शैंग आते साथ गुशैन को अपना इंट्रोडक्शन करवाते हुए हैंड को भी आगे करता है। गुशैन भी सबको देखकर उससे हैंडशेक कर लेती है और साथ में फ्रेंड उसकी वो भी मिस्टर शैंग को अपने बारे में बताने लगती है, पर शैंग उससे हाथ नहीं मिलाता। और फिर वो थोड़ा एम्बेरस तो होती है और फिर पूछने लगती है कि जो आपके पीछे इतने ज्यादा लोग हैं ये कौन है। तो शैंग बताने लगता है कि इन सबको मैं लेकर आया हूँ, एक स्टाइलिश है, एक मेकअप आर्टिस्ट है, क्योंकि मुझे लगता था कि आप लोग अगर मेरा मेकओवर करने में लेट हो गए तो मैं इन्हें अपने साथ ही ले आया। और फिर गुशैन मिस्टर शैंग को बताने लगते हैं कि आपका जो इंटरव्यू वो मैं ही लूंगी, तो इसलिए आप तैयार वगैरह होने के लिए चले जाए, जब आप तैयार हो जाए तो मुझे बुला लेना। ये बात सुनकर मिस्टर शैंग भी वहाँ से चला जाता है। उसके जाने के बाद गुशैन की जो फ्रेंड होती है वो उसकी बहुत ज्यादा तारीफें करने लगती है और कहने लगती है कि कितना ज्यादा हैंडसम था और देखो अपने लोगों को अपने साथ भी लेकर आया है। उसकी फ्रेंड तो काफी ज्यादा इम्प्रेस होती है, पर गुशैन उसको कुछ नहीं बोलती, बस ये कहती है कि जाकर अपना काम करो ना। और फिर गुशैन अपने बॉस के पास जाती है और जाकर कहने लगती है कि बॉस जो आपने क्वेश्चन मुझे इंटरव्यू में बोलने के लिए कहा है ना, मैंने उससे एक भी क्वेश्चन ये वाला नहीं पूछना, अगर आप लोग ये करवाना चाहते हैं ना तो किसी और से करवा ले। पर उसका बॉस गुशैन को डांटते हुए कहने लगता है कि क्या तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, तुमने ही क्वेश्चन करनी है और तुमने ही उसकी बातों बातों में ये निकलवाना है कि उसने शादी क्यों अपनी छुपाई हुई है, अपनी वाइफ का नाम बता दे, इस तरह उसकी वाइफ के बारे में सब कुछ पूछना है। और इतने में वहाँ पर लड़की बुलाने के लिए आ जाती है कि मिस्टर शैंग तैयार हो गया तो वो आपको बुला रहे हैं। गुशैन जब मिस्टर शैंग के पास जाती है तो शैंग उसको कहने लगता है कि क्या तुम मेरे मेकअप को देख सकती हो, मुझे लगता है कि थोड़ा खराब है। पर गुशैन नहीं देख रही होती, बल्कि उसके मेकअप आर्टिस्ट को कहती है कि जरा देखना इसका मेकअप ठीक है या नहीं है। जब उसका मेकअप आर्टिस्ट देखने के लिए आता है तो शैंगशी को अपनी तरफ इस तरह देखते हुए वैसे ही वहाँ से पेट दर्द का बहाना करके चला जाता है और फिर पीछे गुशैन ही रह जाती है जिसको शैंगशी की बेस को थोड़ा ठीक करना पड़ता है। और इस सब के बाद शैंगशी को अभी भी सुकून नहीं आता, वो कहने लगता है कि क्या तुम मुझे टाई लगा दोगी। गुशैन ये सुनकर उस पर चीखने लगती है, पर पीछे खड़े लोगों को देखकर वो उसको टाई पहनाने लगती है। और फिर इसी तरह दोनों इंटरव्यू के लिए बैठ जाते हैं। गुशैन के सामने स्क्रीन पर एक एक क्वेश्चन आ रहा होता है जो एक एक करके वो शैंगशी से पूछने लगती है। पहले उससे पूछा जाता है कि क्या सच में आपकी वाइफ है, तो शैंगशी भी उसे अपनी रिंग दिखाते हुए कहने लगता है कि जी। और शैंगशी उससे नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछती है कि आपकी और आपकी वाइफ की जो मैरिज थी वो आज तक न्यूज वालों के पास क्यों नहीं आई, क्या आपने छुपकर शादी की है, पर ऐसा क्यों किया। और यहीं से हमें फ्लैशबैक का सीन दिखाया जाता है जिसमें गुशैन वेडिंग ड्रेस में हॉस्पिटल से बाहर आ रही होती है, पर आगे से उसके पास शैंगशी आ जाता है और उसे इस तरह देखकर पूछने लगते हैं कि तुम पर इतना खून कैसे लगा हुआ है। तो वो उसे बताने लगती है कि ये मेरे भाई का ब्लड है और वो अंदर एडमिट है, मेरे पास उसका ट्रीटमेंट करवाने के लिए पैसे नहीं है, क्या शैंगशी तुम मेरी मदद कर सकते हो, मेरा भाई अंदर बहुत बुरी कंडीशन में है। पर शैंगशी उसकी हेल्प करने के लिए तैयार नहीं हो रहा होता और वहाँ से जाने लगता है। तो गुशैन उसके पाँव पड़ जाती है और कहने लगती है कि तुम जो मुझसे करवाना चाहते हो मैं तुम्हारे लिए वो करने के लिए तैयार हूँ। तो शैंगशी कहने लगता है कि तुमने इसी वजह से मुझसे शादी नहीं की थी ना, चलो अब शादी करेंगे, वो भी कोर्ट मैरिज। तो गुशैन अपने भाई के लिए उसके साथ शादी करने के लिए तैयार हो जाती है। और गुशैन उससे नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछती है कि क्या आपने अपनी वाइफ को कोई ऐसा गिफ्ट दिया जो काफी महंगा हो। इसी में हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जिसमें शैंगशी अपनी वाइफ के लिए एक पेंटिंग लेने के लिए आता है, वो काफी महंगी पेंटिंग होती है और घर जाके उसके रूम में पेंटिंग रखने लगता है। तब भी वो उसके पीसी पर ओपन हुई उसकी सीक्रेट डायरी को पढ़ लेता है। उसमें उसने ये लिखा होता है कि मैं शैंगशी से तो शादी करने के लिए जा रही हूँ और चैंगची आज ही तो मेरी सिस्टर के साथ अब्रॉड जा रहे हो, तो मतलब आज से तुम मुझसे सेपरेट हो रहे हो, तुम्हारा आज अब्रॉड में फर्स्ट डे होगा और मेरा सैड होने का फर्स्ट डे होगा। ये सब पढ़ के शैंगशी को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा होता, अपनी पेंटिंग को वहाँ से लेकर चला जाता है जो उसके लिए गिफ्ट लाया था और उसकी माम को सारी बातें जाकर बता देता है। और ये सब बातें खड़े होकर नीचे से गुशैन भी सुन रही होती है और रोने लगती है। गुशैन जो शैंगशी का इंटरव्यू ले रही होती है तो गुशैन शैंगशी से पूछने लगती है कि क्या आपने अपनी वाइफ का नेम और वाइफ को कभी भी रिवील नहीं करना। उसकी इस बात को सुनकर शैंगशी कहने लगता है कि मेरी वाइफ मेरे सामने बैठी है। ये सुनकर तो बाकी सब हो जाते हैं कि कहाँ पर इसकी वाइफ है और एक दूसरे से पूछने लगते हैं। पर गुशैन तो बस यही सोच रहे होते हैं कि अभी सबके सामने मेरा नेम लेगा या नहीं लेगा, पर वो ऐसा कुछ भी नहीं करता, बल्कि कैमरे की तरफ इशारा करके कहता है कि मतलब वो मुझे यहाँ से देख ही रही होगी ना घर बैठकर। बाकी सब शैंगशी की इस बात को सुनकर हंसने लगते हैं। और फिर एक लास्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर ये आता है कि क्या आपका कोई प्लान है अपनी वाइफ के साथ बेबी लेने का। ये वाला क्वेश्चन देखकर तो शैंगशी भी शॉक हो जाता है, साथ ही साथ गुशैन का बिल्कुल भी दिल नहीं होता इस क्वेश्चन को करने का, तो वो अपने बॉस की एक भी नहीं सुनती बल्कि वहीं पर उस इंटरव्यू को खत्म कर देती है। इस इंटरव्यू के बाद गुशैन को बॉस उसका बहुत ज्यादा डांटा होता है कि यही तो हमारे पास मौका था, तुमने वो बात उससे क्यों नहीं पूछी, क्यों नहीं उससे वो क्वेश्चन किया। इतने में वहाँ पर मिस्टर शैंग आ जाता है और आके कहने लगता है कि इसने बहुत अच्छा किया मुझसे क्वेश्चन ना करके, अगर मुझसे आज ये क्वेश्चन कर लेती ना तो मुझे बस यही पता है कि ये इंटरव्यू तो मैंने ऑन एयर होने नहीं देना था, तो आपको तो इसको थैंक्स कहना चाहिए। ये सब बातें कहकर शैंग तो वहाँ से चला जाता है। पीछे से बॉस उसको कहने लगता है कि गुशैन तुमने बहुत ही अच्छा किया, मैं कहता हूँ तुमने कमाल कर दिया। और शैंगशी बाहर जाकर गुशैन के आने का वेट कर रहा होता है। जैसे ही वहाँ पर गुशैन आती तो उसे कहने लगता है कि हम दोनों इकट्ठे चलते हैं, पर गुशैन उससे ये कहकर चली जाती है कि मैं खुद चली जाऊंगी। गुशैन भी घर पर आ जाती है और शैंगशी भी घर पर आ जाता है। एक जगह पर अकेले बैठकर शैंगशी को कुछ पिछली बातें याद आ रही होती है, जिसमें हमें दिखाया जाता है कि गुशैन के घर पर बेबी होने वाला था, पर उसने अपना अबॉर्शन करवा दिया था और डॉक्टर साथ ही साथ उसकी काफी ज्यादा केयर करने को कहता है। तो शैंग डॉक्टर के जाने के बाद गुशैन के पास आकर बैठ जाता है और काफी ज्यादा बातें करने लगता है कि मैंने बहुत गलत किया, तुमने अपना अबॉर्शन क्यों करवा दिया, तुमने ये क्यों समझा कि मुझे बेबी नहीं चाहिए था। और साथ ही साथ उसको अपना कार्ड देने का सोच रहता है कि वो सुबह में जब उठेगी तो मैं उसको अपना कार्ड दे दूंगा। और जब मॉर्निंग में गुशैन उठती है तो शैंगशी को अपने इतने ज्यादा क्लोज देखकर कहने लगती है कि मैंने कहा था ना कि हम इस तरह का रिलेशन नहीं करेंगे। तो गुशैन उस पर कहता है कि हाँ, जैसा मेरी वाइफ ने कहा मैं वैसा ही करूंगा, और उसके पिलो के नीचे से वही वाला कार्ड निकाल लेता है जो उसने सुबह में उसको देना था, क्योंकि गुशैन ने तो इस तरह का रिलेशन रखने से ही मना कर दिया था। और फिर हमें कंपनी में नेक्स्ट मॉर्निंग का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर वही वाला लड़का जो गुशैन के साथ भी काफी फ्लर्ट करने की कोशिश में होता है, वो सीधा किसी की ना बात सुने शैंग की तरफ जा रहा होता है। शैंग से जाकर कहता है कि तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो, देखना मैं तुम्हें सबक सिखाता। तो शैंग कहने लगता है कि मैं भी देख लूंगा, और साथ ही साथ उसकी ड्रेसिंग पे भी काफी बातें करने लगता है। और ये दोनों ही हाई स्कूल के फ्रेंड भी होते हैं, तो इसलिए एक दूसरे के सामने आकर लड़ रहे थे गुशैन के लिए। और शैंग उसको इस तरह बातें सुनाने के बाद अपने फ्रेंड्स के साथ खुश हो रहा होता है। और हमें नेक्स्ट सीन में गुशैन दिखाई जाती है जो अपनी फ्रेंड गुएन के पास होती है, जिसकी अभी थोड़े टाइम में एंगेजमेंट होने वाली थी चैंगची से। दोनों बहनें बातें कर रही होती है, साथ ही साथ गुशैन उसको बताने लगती है कि मैंने तुम्हारे लिए ब्रेसलेट बनाई है, और ब्रेसलेट लाकर उसको पहनाने लगती है। दोनों सिस्टर्स आपस में बातें करते हुए खुश हो ही रही होती है, तभी पीछे से उनकी मॉम आ जाती है और गुशैन को कहती है कि तुम मेरे साथ आओ, मैंने तुमसे बात करनी है। और बाहर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर एंगेजमेंट की सारी तैयारियां वगैरह हो रही होती है और वहाँ शैंगशी भी पहुँच चुका होता है। और गुशैन की मॉम उससे बात कर रही होती है कि अब यहाँ पर तुम्हें कोई भी तमाशा खड़ा करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मुझे पता है कि तुम चैंगची को लाइक करती हो, ये मत भूलना कि मैंने तुम्हारी सीक्रेट डायरी को पढ़ा हुआ है। तो गुशैन कहने लगती है कि मॉम मुझे आप ऐसा क्यों समझती हैं, मैं ऐसा क्यों करूंगी, पहले तो आप ये बताएं। और यहीं से हमें गुशैन अपनी सिस्टर गुएन के साथ दिखाई जाती है जो उसको लेकर आ रही होती है। और गुएन आगे जाकर अकेले जाने लगती है तो तभी वो देखती है कि पियानो के लिए जो आया हुआ है वो चैंगची ने ही बुलाया है। ये देखकर चैंगची को थैंक्स कहने लगती है और उसके साथ जाकर पियानो बजाने के लिए बैठ जाती है। और शैंग तो बस अपनी गुशैन की तरफ ही देख रहा होता है। और इसी तरह रिंग सेरेमनी भी आ जाती है जहाँ पर चैंगची गुएन को रिंग पहनाता है और गुएन चैंगची को रिंग पहनाती है। और ये सब देखने के बाद गुशैन तो चुप करके वहाँ से चली जाती है और शैंग उसको जाते हुए देख रहा होता है और कहने लगता है कि एक बार बस पलट कर देख लो और सोचो मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ। पर गुशैन वहाँ से चुप करके चली जाती है। और फिर सब लोग एक जगह पर बैठे होते हैं तो वो एक गेम खेलने का सोचते हैं, जिस गेम की वजह से चैंगची और गुशैन दोनों ने इकट्ठे सॉन्ग सिंग करना होता है, पर यह देखकर शैंग को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा होता, वो उनके सॉन्ग को स्टॉप कर देता है और कहने लगता है कि हम ट्रूथ और डेयर वाली गेम खेलेंगे। तभी गुशैन को एक अननोन नंबर से मैसेज आता है कि बाहर आओ, इस रूम में आओ। गुशैन उसके मैसेज के बाद वहाँ से बाहर उससे मिलने के लिए आती है और पता लगता है कि मिलने वाली कोई और नहीं बल्कि सुजाव होती है। सुजाव से कहने लगती है कि मुझे पता ही था कि ये तुम ही होगी। तो वो कहने लगती कि अच्छा पता था तो तुम यहाँ पर क्यों आई हो? ओ याद आया, शैंग के लिए आई हो ना, जो मैंने तुम्हें उसके बारे में कुछ बताना है। तो वो उसको अपनी प्रेगनेंसी रिपोर्ट्स दिखाने लगती है और कहने लगती है कि मुझे टू एंड हाफ वीक हो गया है, मैं शैंग के बच्चे की माँ बनने वाली हूँ। ये बात सुनकर गुशैन पहले तो शौक होती है, फिर उसकी रिपोर्ट्स को देखने के बाद कहने लगती है कि तुम्हें क्या लगता है कि मैं तुम्हारी बात पर यकीन कर लूंगी? तो वह कहने लगती है कि तुम्हें तो उसे जरा भी इंटरेस्ट नहीं है, वो तो भाई मेरे साथ होता है हर टाइम। तो गुशैन कहने लगती है कि वो जितना भी तुम्हारे साथ होता है पर तुम कभी भी मिसेस शैंग नहीं बन सकती जो मैं बनी हुई हूँ, और एक बाहर वाली लड़की मुझे आकर बताएगी कि कौन मुझ में इंटरेस्टेड है और कौन नहीं है। ये कहते हुए उसकी रिपोर्ट्स को फाड़ देती है और वहाँ से चली जाती है। और शैंग जो अंदर ट्रूथ डेयर वाली गेम खेल रहा होता है उसमें उसको कहा जाता है कि तुमने जाकर गुशैन से प्यार के वर्ड्स बोलने हैं। और जैसे ही वहाँ पर गुशैन आते हैं तो शैंग उन सब के कहने पर गुशैन के पास चला जाता है। अब गुशैन का तो मूड ही खराब होता है बाहर से सब बातें सुनकर, तो वो शैंग की इतनी प्यार वाली बातें सुनकर भी वहाँ से चली जाती है। पीछे से शैंग भी उसके भागता जाता है और जब वो नहीं रुक रही होती तो उसको पकड़ कर दीवार के साथ लगा लेता है। कहने लगता है कि तुम्हें मसला क्या है कि अभी भी तुम्हें चैंगची इतना ही प्यारा है, उसकी वजह से तुम मुझे इग्नोर कर रही हो। तुम ये बात जान लो, चैंगची के दिल में कुआन है ना कि तुम हो, उसके दिल से तुम बिल्कुल साफ हो चुकी हो। तो गुशैन फिर से वहाँ से जाने लगती है तो शैंगशी उसे पकड़ कर जबरदस्ती उससे किस करने लगता है, पर जैसे गुशैन को सुजाओ की बातें याद आती हैं तो उसके लिप्स पर पूरे तरीके से काट लेती है और फिर जाते हुए कहने लगती है कि अगर तुम बेबी चाहते थे तो तुम्हें इस तरह बेबी लेने की कोई भी जरूरत नहीं थी। शैंग को तो समझ ही नहीं आ रहा होता कि ये किस बारे में बात कर रही है, पर गुशैन तो अपनी बातें करके वहाँ से चली जाती है। पर शैंगशी उसके जाने के बाद कुछ लड़कियों से सुनता है कि यहाँ पर सुजाओ आई थी और गुशैन जो जा रही होती है तो हमें उसका एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहाँ पर गुशैन प्रेग्नेंट हुई थी और जैसे उसको अपनी प्रेगनेंसी का पता लगता है तो वो जाकर वो रिपोर्ट्स शैंग को दिखाती है, पर शैंग को तो ये यकीन ही नहीं आता कि ये उसका बच्चा है और कहने लगता है कि ये चैंगची का तो नहीं है। तो गुशैन कहने लगती है कि तुम्हें क्या उससे पता कि ये उसका या तुम्हारा है? तो वो कहने लगता है कि तुम्हारे दिमाग पर तो हर टाइम वही होता है ना, तो मुझे क्या पता वो किसका बच्चा है। और यहीं से हमें शैंग दिखाया जाता है जो सुजाओ की कार के आगे अपनी कार को रोक लेता है और सुजाओ के पास जाके पूछने लगता है कि तुमने मेरी वाइफ को जाके क्या कहा है? तो वो कहने लगती है कि मैंने तो बस यही कहा है कि मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली हूँ। तो शैंग कहने लगता है कि तुम ये वाली हरकत कैसे कर सकते हो जब ऐसा कुछ है ही नहीं। तो वो कहने लगती है कि मुझे लगता था कि तुम मुझ में इंटरेस्टेड हो, तुम मुझे ही लाइक करते हो, हर टाइम मेरे साथ ही तो रहते हो, तो मैंने उसको ये बात बोल दी। तो शैंग कहने लगता है कि मुझे मेरी वाइफ ज्यादा प्यारी है, तुम मुझे प्यारी नहीं हो। ये कहकर वहाँ से जाते हुए वो गुशैन का पता कर रहा होता है कि वो कहाँ पर गई है, पर घर पहुँचने पर वो गुशैन को अपने घर पर ही देखता है। गुशैन को देखकर शैंग को अपना एक फ्लैशबैक याद आ रहा होता है कि किस तरह उसने गुशैन को अपनाया था। गुशैन को सोए हुए देखकर उसकी शर्ट के बटन को ओपन करने लगता है और जैसे ही गुशैन की मॉम आने लगती है तो अपने और उसके ऊपर ब्लैंकेट देकर वहीं पर लेट जाता है। तो गुशैन की मॉम पूछने लगती है कि तुम दोनों यहाँ पर क्या कर रहे हो? तो वह कहने लगता है कि कुछ नहीं, बस मैं गुशैन को अपनी वाइफ बनाना चाहता हूँ। पर इस बात के लिए गुशैन की मॉम बिल्कुल भी नहीं मान रही होती, पर उसकी मॉम को मनाने के लिए वो इतने ज्यादा पैसों का लालच देता है कि आप मुझसे जो कहेंगी मैं वो देने के लिए तैयार हूँ, बस आप मुझे गुशैन दे दें। तो वो कहने लगती है कि गुशैन की शादी तो एक दूसरी फैमिली में हुई हुई है ना, पर आगे से शैंग कहने लगता है कि अगर वो फैमिली मैं गायब करवा दूं तो शादी का तो नाम ही नहीं इस दुनिया में रहेगा, तो ऑटोमेटिकली गुशैन मेरी हो जाएगी। तो इस बात पर गुशैन की मॉम अपनी कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए उसे कहती है और शैंग भी कह देता है कि हाँ हाँ मैं इन्वेस्टर से बात कर दूंगा जो आपको पैसे भी दे देगा। शैंग जो अपनी कंपनी में होता है तभी उसके पास जीलियो आता है जो उसका फैमिली रिलेटिव होता है। वो आकर उन दोनों से बातें वगैरह करने लगता है और साथ ही साथ अपनी मूवी के बारे में बताने लगता है कि मैंने उसमें एक्टिंग किया तो तुम दोनों मेरे साथ मेरी मूवी देखने के लिए चलोगे ना। पर शैंग और उसका फ्रेंड दोनों उसे मना करके वहाँ से चले जाते हैं। और दूसरी तरफ गुशैन दिखाई जाती है जिसकी फ्रेंड उसको आकर बता रही होती है कि शैंग ग्रुप ने सुजाओ के साथ अपना कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दिया है, मतलब उन्हें भी समझ आ गया है कि सुजाओ उनके साथ कैसी थी और वो उनकी कंपनी में क्या कर रही थी। मुझे तो पहले से भी ज्यादा शैंग अच्छा लगने लगा है, देखो उसने इस लड़की को भी पहचान लिया है। और तभी वहाँ पर शैंग को बुलाने के लिए उसका बॉस आ जाता है और शैंग जब अपने बॉस के ऑफिस में जाती है तो उसका बॉस कहने लगता है कि तुमने एक जगह पार्टी पर जाना है, वहाँ पर काफी ज्यादा एक्टर्स, प्रेसिडेंट वगैरह आए होंगे, तो तुमने वहाँ पर बस उन्हें ये जाकर कहना है कि आपने हमारे पास आकर इंटरव्यू देना है। और जैसे ही अपने बॉस के ऑफिस से बाहर आते हैं तो उससे यहाँ पर भी मिलने के लिए जीलियो आ जाता है। जीलियो को देखकर शैंग पूछने लगती है कि तुम यहाँ पर कैसे आ गए, तो वो उसे भी आकर अपनी मूवी के बारे में बताने लगता है कि मेरी न्यू मूवी लॉन्च हुई है और मैंने उसमें एक्टिंग भी की है। शैंग को तो यकीन ही नहीं आता कि इसने एक्टिंग की है, तो वो उसे सिनेमा की टिकट देने लगता है कि तुमने आकर जरूर मेरी मूवी को देखना है और साथ ही साथ उसकी कुलीग्स को भी अपने बारे में बताने लगता है और यहाँ तक कि इनवाइट भी उन्हें कर लेता है। और फिर रात में जेलियो की मूवी देखने का टाइम भी आ जाता है। सबकी टिकट्स पे इलादा इलादा हॉल नंबर होता है तो वो अपने अपने हिसाब से जा रहे होते हैं। और शैंग जब अपने हॉल में पहुंचते हैं तो वहाँ पर देखते हैं कि कोई भी नहीं होता, तो चुप करके एक जगह पर बैठ जाती है। और दूसरी तरफ जो जेलियो बाकी सब स्टाफ वगैरह के साथ बैठा होता है अपनी मूवी को देखने के लिए, उसकी मूवी थोड़ी हॉरर टाइप होती है तो वो देखकर थोड़ा डर रहा होता है। और यहाँ जो गुशैन अकेली बैठी होती है उसके पास शैंग आ जाता है और आके कहने लगता है कि ये कैसा इत्तेफाक है, हम दोनों एक ही जगह पर आए और यहाँ पर कोई भी नहीं है। तो उसके साथ बैठकर मूवी देखते हुए पॉपकॉर्न खाने लगता है। उसको भी खाने को कहता है पर वो नहीं खाती। और दोनों बैठकर जब मूवी देख रहे होते हैं तो मूवी में एक किस का सीन आता है। किस के सीन को देखने के बाद शैंगशी भी गुशैन को किस करने लगता है पर गुशैन अपना फेस दूसरी तरफ कर लेती है। ये देखकर शैंग उससे साइड पर हट जाता है। और फिर इसी तरह मूवी एंड होने के बाद वो जब अपने हॉल से वापस आ रहे होते हैं तो आगे से जीली उन्हें आते हुए देख लेता और कहने लगता है कि तुम लोग जिस जगह पर थे, शेंग तुमने तो कहा था कि वो क्लोज है, तो तुम लोग वहाँ पर कैसे बैठे? तो शेंग का फ्रेंड उसको चुप करवा देता है और ये बातें सुनने के बाद गुशैन उसको बच्चा कहकर वहाँ से चली जाती है। और नेक्स्ट डे जब सुबह में शेंग उठता है तो गुशैन उसे कहने लगते है कि हमारा ब्रेकफास्ट नीचे तैयार हुआ हुआ है, तो जल्दी मुंह हाथ धो, हम नीचे जाकर खाना खाते हैं। ये सुनने के बाद तो शेंग बिल्कुल ही एक्टिव हो जाता है कि गुशैन ने मुझे कहा है कि हम मिलकर खाना खाते हैं, तो वो जल्दी से फ्रेश होने के लिए भाग जाता है और गुशैन भी उसको इस तरह देखकर हंस रही होती है। गुशैन जब पहले जाकर डाइनिंग टेबल पे बैठ जाती है और पीछे से शेंग आता है तो उसकी वीडियो बनाते हुए आ रहा होता है और काफी ज्यादा पिक्स ले रहा होता है। पर गुशैन जब पूछते हैं कि तुम ये क्या कर रहे हो तो वो कहने लगता है कि मैं तो बस ये सुबह का ब्रेकफास्ट अपने फ्रेंड को भेज रहा था। ब्रेकफास्ट की पिक लेते हुए फिर से गुशैन की पिक ले लेता है। गुशैन को सब पता होता है पर बस उसकी बातों को इग्नोर कर रही होती है और कंपनी में जाकर जीलियो को वही वाले खाने की पिक दिखाने लगता है, पर वो तो इस खाने को देखकर कहने लगता है कि इसमें नई बात क्या है, हमेशा ऐसा ही तो ब्रेकफास्ट होता है और क्या होता है। तो वो कहने लगता है कि तुम्हें नहीं पता लगेगा कि मैं क्या दिखाना चाहता हूँ। फिर शैंग उसको वहाँ से भेज देता है और वो बाहर जाकर कान लगाकर उसकी और उसके दोस्त की बातें सुन रहा होता है। शैंग अपने फ्रेंड से कह रहा होता है कि मैं आज उसको कंपनी से लेने के लिए जाऊंगा और मैं बहुत खुश हूँ। और ये सब बातें जब पीछे से जीलियो सुन लेता है तो कहने लगता है कि तुमने कहाँ जाना है, किस डायरेक्शन में जाना है। और फिर हमें गुशैन उसी वाली पार्टी में दिखाई जाती है जहाँ पर उसके बॉस ने उसको भेजा था। वहाँ पर जब पहुँचती है तो वही वाला लड़का वांग चाई के साथ खड़ा होता है, पर जैसे ही गुशैन को आते हुए देखता है तो उसकी तरफ जाने लगता है, पर वांग चाई को ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती और वो उससे जाकर कहने लगता है कि गुशैन क्या तुम मेरे साथ ड्रिंक करोगी? पर गुशैन तो लोगों को इनवाइट करने के लिए आई होती है कि आप हमारे पास आकर इंटरव्यू दें, तो उसको उसकी बातों में जरा भी इंटरेस्ट नहीं होता और वहाँ से जाने लगती है। और यहाँ शैंगशी जो उसकी कंपनी के बाहर आया होता है उसको लेने के लिए, पर अंदर से जब उसकी फ्रेंड आती है तो उससे पता लगता है कि गुशैन तो आज पार्टी पर गई हुई है, तो ज्यादा पूछने पे पता लगता है कि वो पार्टी किसकी है। और साथ ही साथ शैंग को भी उस पार्टी की तरफ से इनविटेशन आया होता है, पर शैंग तो उस टाइम पर रिजेक्ट कर देता है। पर अब गुशैन के लिए उसी तरफ भागता है और गुशैन जो अपना जा रही होती है तभी पीछे से वो दोबारा से उसके पास आ जाता है और बदतमीजी करने लगता है। कहने लगता है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती हो, तुमने मेरे साथ सीधा मेरे मुंह पर ड्रिंक करने से भी मना कर दिया। पर गुशैन उससे काफी ज्यादा जान छुड़वाने की कोशिश कर रही होती है, पर वो गुशैन को पूल में ही धक्का दे देता है। अब गुशैन को तो स्विमिंग आती नहीं होती तो वो हेल्प हेल्प कह रही होती है और इतने में वहाँ पर शैंग आ जाता है। शैंग आकर जल्दी से गुशैन को वहाँ से बचा लेता है और उसको जब घर पर ले आता है तो उसको अपने फ्रेंड से पता लग जाता है कि ये हरकत किसने की है। और जैसे ही गुशैन आती है तो उसकी काफी ज्यादा केयर करने लगता है, यहाँ तक कि उसने उसके लिए टी वगैरह भी बनाई होती है। और फिर उसको एक काम का कहकर वहाँ से उसे बदतमीज इंसान को मारने के लिए चला जाता है। उसे काफी ज्यादा मारता है और कहने लगता है कि तुम कौन होते मेरी वाइफ के करीब आने वाले, मेरी वाइफ की आस पास भी अब तुम नजर मत आना। पर वो ढीठ इतनी मार खाने के बाद भी कहता है कि शैंग तुम्हें तो मैं पूछ लूंगा। और गुशैन जो घर पर सोई होती है तभी उसको एक ड्रीम आता है कि वो पानी में होती है और उसको ऊपर से शैंग बस खड़े होकर देख रहा होता है और एक जगह पर बिल्कुल उसके सामने शैंग आकर खड़ा होता है और प्रेजेंट में भी उसके पास शैंग आ जाता है और आके पूछने लगता है कि क्या तुम ठीक हो। तो वो कहने लगती है कि मुझे थोड़ी सर्दी लग रही है। तो वो उसकी बॉडी का टेम्परेचर देखने लगता है और कहने लगता है कि तुम तो काफी गर्म हुई हुई हो, क्या तुम्हें फीवर हो गया है। जल्दी से अपनी मेड को बुलाकर कहने लगता है कि मैंने तुम्हें कहा था ना इसका अच्छे से ख्याल रखना, तुमने इसका अच्छे से ख्याल क्यों नहीं रखा। फिर जब मेड उसके लिए कुछ लेने के लिए चली जाती है तो पीछे से शैंग भी वहाँ से चला जाता है और अपने दोस्त से जाकर बातें वगैरह करने लगता है। तो उसका दोस्त कहने लगता है कि तुम्हारी ये बात तुम्हारे डैड तक भी पहुँच गई है, पर शैंग को तो इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा होता। कहने लगता है कि जो मेरी वाइफ के इतना क्लोज आएगा और उससे इस तरह की हरकत करेगा ना, उसको तो अपना हिसाब देना होगा। तो उसका फ्रेंड कहने लगता है कि तुम फेस टू फेस उसे क्यों नहीं बता देते कि तुम्हें वो नहीं चाहिए। पर शैंग कहने लगता है कि मैंने जब उसे बताना होगा मैं बता दूंगा, मैं कौन सा उसके ऑर्डर पर चलता हूँ। जैसे ही वो पीछे से गुशैन को देखता है तो डर जाता है, कहने लगता है कि तुम यहाँ पर कब आई, और उसे सॉरी करने ही वाला होता है कि अभी की बातों पर। पर तभी गुशैन उसके सामने एयरबड को निकालने लगता है, कहने लगती है कि क्या तुम कुछ कह रहे थे। तो वो कहने लगते है कि अच्छा मतलब तुमने नहीं सुना तो अच्छी बात है, चलो चलते हैं, तुम यहाँ पर क्यों आ गई। तो वो रूम में जाकर गुशैन को लिटाने लगता है। तभी वहाँ पर उसका फ्रेंड आ जाता है, उन दोनों को इस तरह देखकर कहने लगता है कि सॉरी सॉरी तुम लोग कंटिन्यू रहो। फिर शैंगशी गुशैन से कहने लगता है कि तुमने यहीं पर लेटे रहना है, मैं तुम्हारे लिए खाना लेकर आता हूँ। और गुशैन तो उसके जाने के बाद उन्हीं बातों को सोची होती क्योंकि उसने उस टाइम पर कुछ भी नहीं कानों में लगाया हुआ था, वो तो उसने बाद में दिखाने के लिए लगाया था और खुश भी हो रही होती है। और शैंगशी दिखाया जाता है जो अपनी वाइफ के लिए खाना बनाने के लिए मेड के पास जाता है और उसे अच्छा ना खाना बनाते हुए देखकर खुद बनाने लगता है और फिर बनाने के बाद गुशैन के पास जाकर उसको खिलाने लगता है और कहने लगता है कि ये मैंने तुम्हारे लिए खुद बनाया है और अपने हाथों से भी खिलाने लगता है। पर गुशैन कहने लगती है कि नहीं नहीं मैं खुद खा लूंगी। पर शैंग कहता है कि नहीं नहीं मैं ही खिलाऊंगा। फिर गुशैन उसके हाथों से खुश होकर खाने लगती है और जब उसके मोबाइल पर कॉल आती है तो वो कहने लगता है कि ये कॉल नहीं है, तुम इसको म्यूजिक समझो, ये एक बैकग्राउंड म्यूजिक है। और इसी तरह दोनों एंजॉय करते हुए खाने लगते हैं। फिर वो खाना खिलाने के बाद बाहर जाकर कॉल पर बात करने लगता है तो उसके असिस्टेंट बताने लगते हैं कि सर अभी आपकी एक मीटिंग है, आप कब तक आएंगे। तो शैंग उसे कहने लगता है कि मैंने तुम्हें बताया था ना घर पर मेरा एक इम्पोर्टेंट काम है तो मैं नहीं आ सकता। शैंगशी के मना करने पर वो उसके घर के नंबर पर कॉल कर देती है और जब आगे से गुशैन बोलती है तो उसे पूछने लगते हैं कि आप कौन। तो वो कहने लगती है कि पहले तो आप बताएं आप कौन है। तो बताने लगती है कि मैं शैंगशी की पर्सनल असिस्टेंट हूँ, तो मैंने ये बताना था कि शैंगशी की मीटिंग होने वाली है तो आप क्या उन्हें बता देंगी, वैसे आप कौन है। तो गुशैन भी उसे बता देती है कि मैं उसकी वाइफ हूँ गुशैन, और वो अभी तो यहाँ पर नहीं है पर मैं उन्हें बता दूंगी। और जैसे ही शैंग रूम में आता है तो आते साथ गुशैन को कुछ ना कुछ पहनाने लगता है ताकि उसको ठंड ना लगे। पर गुशैन उसे कहने लगते है कि तुम्हारी कंपनी से कॉल आई थी, तुम्हें वहाँ पर जाना होगा, तुम्हारा इम्पोर्टेंट काम है। पर शैंग कहने लगता है कि नहीं नहीं, मैं तुम्हें छोड़कर नहीं जाऊंगा। तो गुशैन कहती है कि नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम चले जाओ। तो शैंग कहने लगता है कि अच्छा ऐसी बात है, तुम मुझे भेजना चाहती हो। गुशैन कहती है कि हाँ। पर शैंग कहता है कि अच्छा मैं जा तो रहा हूँ, अगर मैं यहाँ से एक कदम बाहर गया तो पक्का पक्का बाहर चला जाऊंगा। पर गुशैन उसको फिर भी नहीं रोकती और शैंग के जाने के बाद उसकी इन बातों पर हंस रही होती है। शैंग जब कंपनी पहुंच जाता तो उसकी असिस्टेंट उसको आकर बताने लगते हैं कि आपने एक मीटिंग को अटेंड करना है। तो शैंग उसको डांटते हुए कहने लगते हैं कि जब मैंने तुम्हें कहा था कि मैंने मीटिंग में नहीं आना तो तुमने मेरे घर वाले नंबर पर क्यों कॉल कर दी। और दूसरी तरफ गुशैन जो घर पर बैठी होती है उसकी मेड उसको आकर बताने लगती है कि आपकी सिस्टर और ब्रदर इन लॉ आए हुए हैं नीचे। तो गुशैन ये सुनने के बाद काफी खुश हो जाते हैं, कहने लगती है कि अच्छा अच्छा मैं अभी आती हूँ, उनको नीचे बिठाओ। और खुद उनके सामने जाने के लिए ड्रेस चेंज करने लगती है। उनके पास फिर नीचे मिलने के लिए जाती है तो उसकी सिस्टर आकर उसे कहने लगती है कि शैंग मैं तुम्हारे पास इसलिए आई हूँ कि मेरे पास हाई स्कूल की कोई भी पिक्स नहीं है, तुम्हारे पास तो है ना, तो प्लीज मुझे ला कर दे दोगी। तो गुशैन अपनी सिस्टर के लिए पिक्स लेने के लिए चली जाती है। उनको लाकर जब पिक्स देती है तो वो सब बैठकर पिक्स को देख रहे होते हैं। साथ में वांग भी आई होती है। वांग को भी एक पिक्स का एल्बम पकड़ा दिया जाता है। वांग उनमें पिक्स देख रही होती है तभी उसको एक ऐसी पिक मिलती है जिसमें चैंगची और गुशैन दोनों इकट्ठे बैठे होते हैं। उस पिक के पीछे कुछ बातें चैंगची के बारे में लिखी होती हैं और ये सब पढ़कर वो जल्दी से पिक को अपने पास छुपा लेती है। सब लोग जब गुशैन के घर से चले जाते हैं तो शैंग भी अपनी कंपनी से आ जाता है और देखता है कि गुशैन पेंटिंग कर रही होती है। उसके पास बैठ के उसके साथ पेंटिंग करवाने लगता है। और फिर शैंग को एक कॉल आती है। वो कॉल सुनने के बाद वहाँ से जाने लगता है। तो जाते हुए गुशैन से कहता है कि वैसे तुम इस ब्लू की जगह रेड ड्रेस में ज्यादा प्यारी लगती हो। तो गुशैन भी शैंग की इस बात को सुनने के बाद अपना ड्रेस चेंज कर लेती है। शैंग जो अपने डैड के पास आया था क्योंकि उसके डैड ने ही उसे बुलाया था, उसे उसकी हरकत की वजह से उसके डैड उसको मार रहे होते हैं और बहुत ज्यादा डांट रहे होते हैं कि तुमने ये वाली हरकत क्यों की, तुमने उसको जाके क्यों मारा। शैंग अभी उन्हें कुछ भी नहीं बता रहा होता, अभी उसे डांट ही पड़ी होती तभी वहाँ पर गुशैन आ जाती है और गुशैन को देखकर शैंग सोचने लगता है कि मेरी तो इसके सामने इतनी अच्छी इमेज बनी हुई है, अगर इसने मुझे मार खाते हुए देख लिया तो मेरा क्या होगा। और जब शैंग से चलकर आया नहीं जा रहा होता तो गुशैन उसको पकड़ कर लाती है। इतने में वहाँ पर शैंग की मॉम भी आ जाती है। वो सब लोग बैठकर बातें वगैरह करने लगते हैं और शैंग की मॉम कहने लगती है कि अब तुम लोग आए हुए हो तो हम इकट्ठे डिनर करते हैं। पर शैंग कहने लगता है कि नहीं नहीं मॉम, हमें घर जाना चाहिए। फिर से शैंग की मॉम उन्हें रोकते हुए कहने लगती है कि अच्छा मैंने ना कुछ मेडिसिन गुशैन के लिए ली है, क्योंकि उन्हें अभी भी लग रहा होता है कि गुशैन प्रेग्नेंट है, तो वो कुछ Chinese मेडिसिन गुशैन को देती है। पर गुशैन भी उनके आगे से कुछ नहीं बोलती। अभी गुशैन कहने लगता है कि अच्छा ठीक है मॉम, हम चलते हैं। और घर आने के बाद शैंग गुशैन से मेडिसिन वगैरह लगवा रहा होता है जहाँ पर उसके डैड ने उसको मारा था। शैंग को तो बहुत ही मजा आ रहा होता है। अभी गुशैन नीचे जाते हुए देखते हैं कि एक और निशान होता है, उस पर कहने लगते हैं कि मैं यहाँ पर भी लगा दूं, इसे लगाने से कोई भी निशान नहीं रहता। पर शैंग उसे मना करने लगता है, कहने लगता है कि नहीं नहीं इस पर कुछ भी मत लगाना। तो गुशैन पूछने लगती है कि क्यों, ऐसा क्यों? तो वह कहने लगता है कि ये जो चोट है ना, ये मुझे मेरे दिल का एहसास दिलाती है। और साथ ही साथ गुशैन से पूछने लगता है कि तुम्हें याद है कि ये मुझे क्यों लगी थी? गुशैन कहने लगती है कि क्या याद होगा मुझे। तो शैंग ये सुनकर कहने लगता है कि नहीं कुछ भी नहीं, और सोचने लगता है कि इसको ये भी नहीं याद, चलो फिर भी कोई बात नहीं, मुझे तो इससे प्यार है ना। और यहीं से हमें वांग दिखाई जाती है जो उसी पिक को बैठकर देख रही होती है और उस पिक के पीछे जो लिखा होता है उसको भी पढ़ रही होती है और कहने लगती है कि मतलब गुशैन ब्रदर इन लॉ को पसंद करती है। अब ये बात मैं सबको बताऊंगी क्योंकि वांग शैंग को लाइक करती है और इसी वजह से उसको गुशैन नहीं पसंद। और घर पर जब गुशैन अपने हाई स्कूल की पिक्स वगैरह देख रही होती है तो पीछे से उसे शैंग बुलाकर डरा देता है और गुशैन अभी ये कह रही होती है कि तुमने तो मुझे डरा दिया, तो वो उसके हाथ से पिक पकड़ के उसे फाड़ देता है और कहने लगता है कि तुम चैंग के बारे में क्यों सोचती रहती हो, तुम उसको अपने दिलो दिमाग से निकाल दो, वो तुम्हारा ब्रदर इन लॉ बनने वाला है, तुम्हारी बहन से उसकी शादी होने वाली है। ये सब बातें कहते हुए उसको बेड पर फेंकता है। इस बात पर तो गुशैन को शैंग पर गुस्सा आ जाता है, पहले तो उसे मारकर नीचे गिराती है और फिर कहने लगती है कि तुम होते कौन हो मुझे मारने वाले और मुझे ऐसे टॉर्चर करने वाले, मुझे भी पता है वो मेरा ब्रदर इन लॉ बनने वाला है, तुम क्यों हर बार ये सोचते रहते हो कि मैं चैंग के बारे में सोच रही हूँ। तुम ये बात याद रख लो कि मैं अब चैंग को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती और वैसे भी वो मेरा ब्रदर इन लॉ बनने वाला है, इसके अलावा मेरा कुछ भी नहीं है। और ये सब कह के उसके मुंह पर एक लगाती है और मारने के बाद उसके ऊपर से एक बार गुजर के जाती है और फिर वापसी दोबारा से उसके ऊपर से गुजर के वहाँ से चली जाती है। पर शैंग तो उसके मारने के बाद भी खुश हो रहा होता है कि मतलब मेरी गुशैन मेरे पास आ गई है, वो मुझे ही लाइक करती है। इसी बात पर तो उसको अपनी चोट भी बड़ी प्यारी लग रही होती है। और गुशैन जो मारने के बाद अपने काम पर आ रही होती है तो उसकी फ्रेंड उसको आकर कुछ बातें वगैरह बताने लगते हैं। गुशैन तो पहले खुश हो रही होती है कि आज तो मैंने शैंग को अच्छा खासा मारा है, पर उसकी फ्रेंड आकर उसको डरा देती है और कहने लगती है कि एक लड़की ने अपने हस्बैंड को मारा था और अब दोनों एक दूसरे को बुलाते तक भी नहीं है, ये अच्छी बात नहीं होती कि वाइफ अपने हस्बैंड को मारे। ये बात सुनने के बाद तो गुशैन को टेंशन सी लग जाती है कि अब पता नहीं शैंग मेरे साथ क्या करेगा। और इधर दूसरी तरफ जो शैंग इतना खुश हो रहा होता है मार खाने के बाद और अपनी मीटिंग के लिए भी आता है तो कहने लगता है कि मीटिंग के बारे में मैंने सब कुछ पहले ही पढ़ लिया था और इस मीटिंग में ज्यादा बातें करने की कोई जरूरत भी नहीं है, ना ही किसी बात की डिस्कशन की जरूरत है, तो इसलिए तुम लोगों को घर जाना होगा, अपनी वाइफ्स के साथ ज्यादा से ज्यादा टाइम स्पेंड करो और ये बहुत अच्छी बात होती है। वो सब तो शैंग की बात के बाद हो रहे होते हैं कि इसको क्या हो गया है। और हमें गुआन और चैंगची दिखाए जाते हैं तो दोनों आपस में बातें वगैरह कर रहे होते हैं। तभी हमें बाहर से एक कैरेक्टर न्यू दिखाया जाता है जिसका नेम लुई होता है और वो जब इन दोनों को इस तरह साथ में देखता है तो उसको अपना पास याद आने लगता है कि किस तरह चैंगची ने उसकी शिकायत लगाई थी, तब से उसे चैंगची बिल्कुल भी पसंद नहीं था। और उसके सामने ही जाकर चैंगची गुआन को फ्लावर देता है और ये सब लुई देख रहा होता है। और जैसे चैंगची वहाँ से जाता है तो लुई गुआन के पास ऐसे आता है कि जैसे तो उसने इत्तेफाक से उसे देखा है और उससे आके बातें वगैरह करने लगता है। और गुआन तो उसे कहने लगती है कि काफी टाइम हो गया मैंने तो तुम्हें देखा भी नहीं है। तो वो कुछ पिछली बातें करने के बाद उसके हाथ में रिंग देखकर पूछने लगता है कि ये रिंग क्या, तो गुआन बताने लगते हैं कि मेरी चैंगची से एंगेजमेंट हो गई है और हमारी शादी भी होने वाली है। और इतने में लुई को एक कॉल आ जाती है और गुशन दिखाई जाती है जो अभी भी शैंग के बारे में सोच रही होती है, उसको मनाने की ट्रिक्स वगैरह गूगल कर रही होती है और उसको गूगल से यही मिलता है कि आपको अपने पार्टनर के लिए खाना बनाना चाहिए, इससे उसका मूड काफी अच्छा हो सकता है। अभी ये सब कुछ देख ही रही होती, इतने में वहाँ पर उसका बॉस आ जाता है। उसका बॉस आकर बताने लगता है कि शैंग यहाँ पर दोबारा से आएगा, हमने उसके कुछ फोटोशूट वगैरह करने हैं। ये सुनकर तो गुशैन हो जाती है कि शैंग आने वाला है, तो वह कहने लगता है कि हाँ शैंग आएगा और मैं तो कहता हूँ कि इस बार उससे लाइव क्वेश्चनिंग वगैरह कर लेना। पर इस बात पर तो जल्दी से गुशैन मना करने लगते हो, कहने लगते है कि देखें हमने तो कुछ भी प्रिपेयर नहीं किया हुआ, तो इसलिए कुछ भी हो सकता है, तो हमें उससे कोई भी क्वेश्चन वगैरह नहीं करने चाहिए। ये बात सुनकर बॉस मान जाता है कि हाँ हाँ तुम सही कह रही हो। और जब शैंग आने के बाद मेकअप रूम में होता है तो उसके पास गुशैन अपने बॉस के साथ आती है और इस तरह शैंग के फेस पर चोट का निशान देखकर अपने बॉस से कहने लगती है कि मुझे नहीं लगता कि इनका फोटोशूट हो पाएगा क्योंकि इनका फेस तो देखें। पर इस बात पर शैंग कहने लगता है कि नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है, मैं फिर भी फोटोशूट करवाऊंगा, ये देखो ये तो इतना प्यारा लग रहा है और मैं तो हूँ भी कितना प्यारा। और सबके वहाँ से जाने के बाद शैंग गुशैन से पूछने लगता है कि फिर बताओ मैं कैसा लग रहा हूँ। तो गुशैन भी मेकअप आर्टिस्ट को पास में खड़े देखकर कहने लगती कि अच्छे लग रहे हैं। और यहीं से शैंग का फोटोशूट होना स्टार्ट हो जाता है। शैंग तो बस अपना फोटोशूट करवाते हुए सिर्फ गुशैन को ही देख रहा होता है। तो गुशैन की फ्रेंड ये देखकर कहने लगती है कि मुझे क्यों ऐसा लग रहा है कि शैंग सिर्फ तुम्हारी तरफ देख रहा है। पर गुशैन मना करने लगते हो, कहने लगती है कि नहीं नहीं ऐसी कोई भी बात नहीं है। तो उसका बॉस भी कहता है कि हाँ मुझे भी लग रहा है क्योंकि अभी तक शैंग उसी की तरफ देख रहा होता है। पर तभी शैंग उनके पास आते हुए कहने लगता है कि मैं एडिटर गु के साथ पिक लेना चाहता हूँ। पर उसका बॉस मना करने लगता है, कहने लगता है कि नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता, आप इनके साथ पिक नहीं ले सकते। तो शैंग कहने लगता है कि क्यों, मैं अपनी वाइफ के साथ भी पिक नहीं ले सकता। ये सुनकर तो सब बिल्कुल शॉक हो जाते हैं और शैंग गुशैन का हाथ पकड़ लेता है, यहीं से वो अपनी वाइफ को रिवील कर देता है। वो दोनों तो बहुत ही हैरान हो रहे होते हैं और उसका बॉस तो बस इसी बात पर खुश हो रहा होता है कि हमारी मैगजीन की रेटिंग बहुत ऊपर जाने वाली है। और गुशैन शैंग के साथ खड़े होकर कहने लगती है कि मुझे लगता है कि तुम सुबह वाली मार को भूल गए हो, क्या तुम्हें मुझसे डर नहीं लगता? तो शैंग कहने लगता है कि तुमने एक तरफ मारा है ना, अब दूसरी तरफ मार देना, कोई बात नहीं। और फिर गुशैन शैंग की इस बात को सुनकर खुश होने लगती है। और फिर वो दोनों कपल फोटोशूट करवा रहे होते हैं और फोटोशूट करवाने के बाद गुशैन शैंग को पकड़ के बाहर लेकर आती है और कहने लगती है कि तुमने मुझसे एक बार भी नहीं पूछा बताने से पहले, मुझसे तो पूछ लेते। तो शैंग कहने लगता है कि जिलियो ने कहा था अगर तुम अपनी वाइफ के बारे में बताना चाहते हो तो ये फोटोशूट का टाइम सबसे बेस्ट है, क्योंकि कल को तो तुम्हारी वाइफ के बारे में लोगों को पता लग ही जाना है ना। और ये सब बातें कहने के बाद वो उसको अपना कार्ड देने लगता है, कहने लगता है कि अब जब तुम मेरी बन ही गई हो, लोगों के सामने भी मेरी हो, तो ये कार्ड भी तो तुम्हारा होना चाहिए ना, जो चीज मेरी है वो तुम्हारी भी तो है ना। ये कहते हुए उसको कार्ड देने के बाद वहाँ से जाने लगता है और जाते हुए वो भी खुश होता है और पीछे से गुशैन भी खुश होती है। गुआन दिखाई जाती है जिसको चैंगची लेकर आता है, वो वही वाली जगह को खरीद भी लेता है जिसको गुआन ने एक दफा कहा था कि मुझे वो जगह अच्छी लग रही है, वहीं पर हमें अपना ऑफिस बनाना चाहिए। चैंची कहने लगता है कि तुमने कहा और मैंने ले ली। गुआन तो उस जगह को देखने के बाद बहुत ही खुश होती है और शैंग।
दिखाया जाता है जो चुप करके बैठकर बस गुशैन को देख रहा होता है जो पौधों को पानी दे रही होती है। और फिर गुशैन से कहने लगता है कि आज तो मैं काम पर मैं छोड़ने के लिए जाऊंगा। और जैसे ही शैंग गुशैन को काम पर छोड़ने के लिए जाता है तो आगे से उनसे क्वेश्चनिंग वगैरह करने के लिए मीडिया वाले आ जाते हैं। उनको देखने के बाद गुशैन कहने लगती कि तुमने तो कहा था तुम्हारा रिवील करने के बाद ऐसा कुछ भी नहीं होगा मेरे साथ। शैंग उसकी इस बात को सुनने के बाद उन मीडिया वालों को कोई भी आंसर नहीं देता, बल्कि ये कहकर गुशैन को वहाँ से ले जाता है कि इसको काम पर जाने की जल्दी है। और फिर जब उसकी कंपनी में पहुंचता है तो उसको लिफ्ट तक सिर्फ छोड़ देता है। यहाँ कंपनी में जैसे ही गुशैन एंटर होती है तो उसका आगे से बॉस के साथ साथ सब स्टाफ वाले भी बहुत अच्छे से वेलकम करते हैं, क्योंकि अब वो मिस्टर शैंग की वाइफ जो बन चुकी थी। और गुशैन उनसे सॉरी करने लगती है कि सॉरी मैंने आप लोगों से ये बात छुपाई। तो उसके बॉस कहने लगते हैं कि कोई बात नहीं, सबकी अपनी अपनी लाइफ होती है। और एक तरफ वांग दिखाई जाती है जो उन दोनों की पिक को देखकर जेलस हो रही होती है कि शैंग ने ये बिल्कुल अच्छा नहीं किया कि अपनी वाइफ के बारे में भी बता दिया लोगों को। और शैंग जो अपने ऑफिस में होता है तो उससे मिलने के लिए वांग आ जाती है। वांग को देखकर शैंग को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता क्योंकि वांग उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं होती। वो तो बस इसी वजह से बर्दाश्त कर रहा होता है क्योंकि वांग गुशैन की कजन है। पर वांग आके शैंग से कहने लगती है कि मैं तुम्हें कुछ बताना चाहती हूँ, पर शैंग उसे साफ साफ मना कर देता है कि मैं तुम्हारे मुंह से कुछ भी नहीं सुनना चाहता। तो वांग कहते है कि ये तुम्हारी वाइफ की बात है, पर शैंग उसको फिर भी मना कर देता है। पर वांग फिर भी नहीं रुकती, उसको बताने लगती है कि मेरे पास एक पिक आई थी जब मैं गुशैन के घर पर गई थी तो उसके पीछे उसने चैंगची के बारे में कुछ बातें लिखी हुई थी। पर शैंग जब उसकी बातों पर गौर नहीं करता तो वांग वहाँ से जाने लगती है। पर शैंग उसको रोक कर कहने लगता है कि अच्छा मैं तुम्हें वही चैट में ऐड कर लेता, जब भी मुझे तुमसे काम होगा तो मैं तुमसे पूछ लूंगा। वांग तो इस बात पर खुश हो जाती, जल्दी से उसका क्यूआर कोड स्कैन करने के लिए चली जाती है। और दूसरी तरफ हमें दूसरा हमारा कपल दिखाया जाता है गुआन और चैंगची का, जो एक जगह पर अपना फोटोशूट करवाने के लिए आए होते हैं। उन्होंने वही वाली ड्रेसिंग की होती है जो उन्होंने बचपन में एक ड्रेसिंग की थी और उसी पिक को रीमेक करना चाहते थे। और फिर इसी तरह उन दोनों का प्री वेडिंग फोटोशूट होने लगता है। और शैंग जब अपने काम से घर पर आया होता है तो गुशैन भी उसके साथ आकर बैठ जाती है और आगे कहने लगती है कि शैंग मैंने तुम्हें कुछ कहना, और उसका कार्ड उसको वापस करने लगती है और कहने लगती है कि मुझे पैसों की जरूरत नहीं है क्योंकि मेरे भाई की सारी पेमेंट्स हो चुकी हैं। इस बात पर शैंग कहने लगता है कि अगर मैं किसी को जो चीज दे दूं मैं उसे कभी वापस नहीं लेता। इस बात को सुनने के बाद गुशैन चुप करके लेट जाती है। और नेक्स्ट मॉर्निंग गुशैन शैंग के साथ गुआन की फोटोशूट हुई पिक्स को देखने के लिए जाती है। वो आपस में बातें कर ही रहे होते हैं पर वांग को कहाँ अच्छा लगना था, वो भी अंदर अपनी तीली लगाने के लिए कह देती है कि मैं तुम लोगों को बताना चाहती कि गुशैन किसको लाइक करती है। इससे आगे वांग कुछ बोलती उससे पहले ही चैंगची कहने लगता है कि मुझे पता है वो तो शैंग को लाइक करती है, आखिर दोनों ने शादी की हुई है। पर वांग आगे से कहने लगती है कि नहीं ऐसी बात नहीं है, बल्कि जिसको वो लाइक करती है वो यहीं पर हमारे सामने है। पर शैंग उसको बोलने नहीं दे रहा होता तो वांग कहने लगती है कि तुम अभी भी उसको प्रोटेक्ट करने का क्यों सोच रहे हो। अब गुशैन भी वांग को बातें सुनाने लगती है और कहने लगती है कि तुम कौन होती हो मेरे बारे में बातें करने वाली, और तुम्हारी तो पहले से ही शैंग पर नजरें हैं, तो इसलिए मेरे हस्बैंड से दूर रहो, तुम जितना दूर रहोगी अच्छा होगा क्योंकि ये मेरा है और मेरा ही रहेगा, तुम कभी भी मुझसे शैंग को सेपरेट नहीं कर सकती। पर वांग फिर भी नहीं रुकती, बताने लगती है। इतने में पीछे से गुशैन की मॉम आ जाती हैं और वो वहाँ से वांग को बुला कर ले जाती हैं। साइड में जाकर वांग उन्हें कहने लगती है कि आंट मुझे आपने बोलने क्यों नहीं दिया, जिस दिन मैं गुशैन के घर अपनी कजन और कजन इन लॉ के साथ गई थी ना, उस दिन मैंने एक पिक छुपा ली थी जिसके पीछे से चैंगची के बारे में बातें लिखी थी और ये सब बातें पीछे से गुआन भी सुन रही होती है, पर उसकी आंट उसको चुप करवा देती है और कहने लगती है कि जब तक चैंगची की शादी गुआन से नहीं हो जाती तुमने अपना मुंह बंद रखना है, उनको इस बात का ना पता चले कि गुशैन चैंगची को लाइक करती है। और यहाँ शैंग जिसको यकीन नहीं आ रहा होता है कि गुशैन ने उसके बारे में ये सब बातें की हैं, तो कहने लगता है कि जो तुमने कहा वो सच है। तो गुशैन कहने लगती है कि नहीं सब झूठ है। ये बात सुनते साथ ही शैंग वहीं पर चुप हो जाते। इतने में वहाँ पर गुआन वापस आ जाती है और वो अजीब सी नजरों से गुशैन को देख रही होती है। और गुशैन और शैंग जब दोनों घर पर आ जाते हैं तो गुशैन नाइट क्रीम्स वगैरह लगा रही होती है, तो उसके पास शैंग आता है और आकर उसे कहने लगता है कि कल तुम्हें पता है क्या डेट है। तो गुशैन कहने लगती है कि हाँ मुझे पता है। तो शैंग कहने लगता है कि ठीक है कल जल्दी घर पर आ जाना। इस बात पर गुशैन को भी याद आ जाता है कि कल तो शैंग का बर्थडे है और इसी ख्यालों में वो क्रीम को लिप्स पर लगा लेती है और सुबह होते साथ ही वो शैंग के लिए गिफ्ट लेने के लिए चल जाती है उसकी बर्थडे पर देने के लिए। तो वो शैंग के लिए टाई लेने के लिए आती है, उसको एक टाई पसंद आती है उसको बाय भी कर लेती है और ये सब ऊपर से गुआन देख रही होती है। गुआन भी आकर उसके जाने के बाद वही सेम टू सेम टाई लेती है और चैंगची दिखाया जाता है जिसको एक ऑर्डर रिसीव होता है और गुआन जो एक जगह पर बैठकर उन्हीं बातों को याद कर रही होती है जो उसकी माम और वांग के दरमियान हुई थी। और जैसे ही वहाँ पर चैंगची आता है तो उसके साथ बाहर के लिए चली जाती है और गुशैन अपने काम पर भी यही सोची होती है कि जब मैं घर पर जाऊंगी तो ये गिफ्ट जाकर शैंग को दूंगी। इतने में उसको हॉस्पिटल से कॉल आ जाती है तो वो बताने लगते हैं कि तुम्हारे भाई को होश आ गया, तो जैसे ही तुम्हें टाइम मिले तो हॉस्पिटल में उससे मिलने के लिए आ जाना। ये सुनते साथ ही फौरन वहाँ से गुशैन अपने भाई को मिलने के लिए चली जाती है। हॉस्पिटल पहुंचकर डॉक्टर से थोड़ी बात वगैरह होती है और फिर अपने भाई के पास चली जाती है। उसका भाई उससे बातें वगैरह करने लगता है और कहने लगता है कि क्या हम अपने मिशन में कामयाब हो गए। तो गुशैन उसे बताने लगते हैं कि नहीं मेरी शादी शैंक से हो गई है पर बात अब पहले जैसी नहीं है। पर फिर भी उसका भाई इस बात पर सैड हो जाता है। और यहाँ एक जगह पर बैठकर सब पार्टी वगैरह कर रहे होते हैं तो चैंगची वही वाली टाई लगा कर आया होता है जो उसका ऑर्डर रिसीव हुआ था और वांग जिसने भेजा था गुशैन का नाम लगाकर वो सबके सामने कहने लगते हैं कि चैंग तुम पर ये टाई काफी अच्छी लग रही है। ये बात शैंग भी सुनता है और वो काफी ज्यादा कॉल्स गुशैन को करने लगता है पर उसकी गुशैन एक भी कॉल अटेंड नहीं करती। फिर वो घर वाली मेड को कॉल करता है और कहने लगता है कि गुशैन के आने से पहले आपने घर की सब लाइट्स को ऑन कर देना है क्योंकि गुशैन को अंधेरे से डर लगता है। और इतने में वहाँ पर वांग आ जाती है। वांग उसे आकर कहने लगती है कि मुझे पता है शैंग तुम मुझे लाइक नहीं करते, तुम्हें मैं जरा भी पसंद नहीं हूँ, पर फिर भी मैं तुम्हें एक बात बताना चाहती हूँ कि जो गुशैन है वो एक टाई ले रही थी, मुझे लगता है जो टाई चैंग ने पहनी हुई है वही वाली टाई उसने दी है और वो तो गुशैन की उसको पिक भी दिखाती है, ये देखो वो टाई ले रही है। पर शैंग को उसकी बातों पर यकीन नहीं होता और थोड़ा थोड़ा यकीन आ भी जाता है। और फिर वांग उसको रोक कर कहने लगती है कि शैंग मैं तुम्हें लाइक करती हूँ, लाइक कहने के बाद उसको किस करने के लिए ऊपर की तरफ जा रही होती है, पर वहाँ की हाइट तो छोटी होती है और शैंग उसको साइड पे कर देता है और कहने लगता है कि ऐसी उल्टी हरकतें मेरे पास अब दोबारा ना लेकर आना। पर शैंग को अंदर ही अंदर कुछ हो रहा होता है और चैंग को भी आकर बहुत गुस्से में देखता है और उसको मैसेज भी रिसीव हो जाता है कि उसके क्रेडिट कार्ड से पैसे कट हुए हैं। इस बात पर तो उसको और भी यकीन आ जाता है और वो गुस्से में अपनी ड्रिंक को भी फेंक देता है और फिर बाहर जाकर और ज्यादा ड्रिंक करने लगता है और गुस्से में चैंगची का नेम ले लेकर कह रहा होता है कि चैंगची तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, तुम उसकी लाइफ में पहले क्यों आए, मैं क्यों नहीं आया। और यहाँ गुशैन जो घर पर पहुंच गई थी तो मेड आकर बताने लगते हैं कि मुझे वो सिटी वाले हाउस से बुला लिया और कहा कि लाइट्स ऑन कर दे तुम्हारे लिए। तो गुशैन कहने लगती है कि क्यों ऐसा क्यों, तो वो कहने लगती है कि शैंग ने कहा था कि तुम्हें अंधेरे से डर लगता है तो इसलिए तुम्हारे आने से पहले सारी लाइट्स ऑन है। फिर उन मेड्स को भेजने के बाद गुशैन अपने रूम में आकर बैठी होती है, वेट कर रही होती है कि शैंग अभी तक क्यों नहीं आया। इतने में शैंग को उसका फ्रेंड लेकर आता है जिसने काफी ज्यादा ड्रिंक की होती है। तो शैंग अपनी वाइफ को हग करने लगता है पर उसका दोस्त उसको पीछे कर लेता है। तो शैंग कहने लगता है कि ये मेरी वाइफ है, मैं इसको हग भी क्यों ना करूं, तो मुझे यहीं पर छोड़कर चले जाओ। और फिर वो गुशैन को हग कर लेता है और कहने लगता है कि तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया उस चैंगची के लिए। तो गुशैन उसका कान पकड़ के कहने लगती है कि तुमने इतनी ज्यादा ड्रिंक क्यों की, चलो जाकर बैठो वहाँ पर, मैं तुम्हारे लिए शूज लेकर आती हूँ। अभी गुशैन कपड़ों के साथ ही नहाने के लिए चला जाता है तो गुशैन उसको वहाँ से बाहर निकालने की कोशिश में होती है पर शैंग उसको ही हग कर लेता है, कहने लगता है कि थोड़े टाइम के लिए मुझे हग करने दो ना, और फिर इसे उल्टी उल्टी बातें कर रहा होता है और उसके कंधे पर ही सर रखकर सो जाता है। और इस सब के बाद गुशैन उसके लिए सूप बनाने लगते है क्योंकि उसने काफी ज्यादा ड्रिंक जो कर ली थी। गुशैन जब ले आती है तब भी शैंग नहीं पीता क्योंकि वो काफी नींद में होता है और उसकी नींद में ही गुशैन उसको हैप्पी बर्थडे विश करती है। और जब सुबह में शैंग मुंह धो रहा होता है तो उसको सब कुछ याद आ रहा होता है कि मैंने क्या क्या बातें गुशैन से की थी और अपने पर ही इतना गुस्सा आ रहा होता है। शैंग जिसको गुशैन की सारी बातें याद आ रही होती हैं कि किस तरह उसने चैची को टाई गिफ्ट की है और इसी वजह से वो गुशैन को बुला भी नहीं रहा होता। और गुशैन जो उसे कह रही होती है कि मैं तुम्हें कुछ देना चाहती हूँ, पर शैंग अपने काम पर जल्दी से जाने लगता है, कहने लगता है कि तुमने जो करना है जल्दी करो। अभी गुशैन उसको जल्दी से वही टाई वाला बॉक्स देने लगती है और कहने लगती है कि कल मैं लेट होगी, सॉरी, हॉस्पिटल से कॉल आ गई थी कि भाई को होश आ गई है और मैं भाई को देखने के लिए चली गई थी, वरना मैंने ये तुम्हारी बर्थडे का गिफ्ट तुम्हें रात को ही देना था। और शैंग जो गुस्सा होता है पर अब उसका गुस्सा नहीं रहा था और उसे गिफ्ट पकड़ने के बाद फौरन से किस करके वहाँ से चला जाता है काम के लिए। और रास्ते में ही जाते जाते उसके गिफ्ट को ओपन करके उसकी दी हुई वैसी टाई को देखने लगता है और खुश हो रहा होता है। कंपनी में जाकर सोच रहा होता है कि मैं कितना बुरा हूँ, मैंने उसके ऊपर ऐसे ही इल्जाम लगा दिया है कि सच में उसने चैंगची को गिफ्ट दिया है। और फिर चैंगची को भी कॉल करता है, उसे कहने लगता है कि मैं तुम्हें डिनर करवाना चाहता हूँ। चैंगची कहने लगता है कि अच्छा तुम मुझे डिनर करवाना चाहते हो, मैं तुम्हारी कंपनी के पास ही आया हुआ हूँ। ये सुनकर शैंग खुश हो जाता है, उसको पास के होटल में ही डिनर करवाने के लिए ले जाता है। और इसी में वो देखता है कि चैंगची ने वही वाली टाई भी लगाई हुई है और कहने लगता है कि तुम्हारी टाई तुम पर काफी अच्छी लग रही है। तो चैंगची कहने लगता है कि ये टाई मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और दूसरी तरफ गुशैन जो अभी भी शैंग की की हुई किसके बारे में ही सोच रही होती है। उसकी फ्रेंड उसको इस तरह खुश देखकर कहने लगती है कि मैं तुम्हारे बारे में पहले बहुत फिक्र कर रही थी, पर अब तुम्हें इस तरह खुश देख के मुझे सुकून आ गया है। और यहाँ शैंगशी कोई ना कोई तरीका ढूंढ रहा होता है उसकी टाई को गंदा करने का, तो वो उससे एक चीज नहीं ओपन हो रही होती, तो वो उसे कहता है कि क्या तुम मेरे लिए ओपन कर दोगे। वो जैसे ही शैंग के लिए ओपन करता है तो शैंग उस पर प्रेस करके उसके ऊपर वो गिरा देता है, कहने लगता है कि सॉरी सॉरी गलती से हो गया। और फिर चैंगची उसको धोने के लिए चला जाता है कि मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और जब वहाँ से वापस आता है तो शैंग कहने लगता है कि चलो दोनों हम मिलकर टी पीते हैं। पर चैंग कहने लगता है कि नहीं नहीं मुझे टी पसंद नहीं है। शैंग कहने लगता है कि मेरे लिए पी लो, मैंने तुम्हारे लिए और अपने लिए स्पेशल मंगवाई है, वैसे भी तो मेरी वजह से तुम्हारी टाई गंदी हो गई। उसकी इस बात को सुनकर वो टी डाल ही रहा होता है नीचे से। शैंग उसकी टाई को जलाने के लिए आग जला देता है, जिसकी वजह से उसकी टाई जल भी जाती है। और शैंग जो उसे सॉरी सॉरी करने लगता है, पर चैंगची उस पर काफी गुस्सा करने लगता है, कहने लगता है कि तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो। शैंग कहने लगता है कि ये सब गलती से हुआ है। चैंगची कह रहा होता है कि तुम्हें नहीं पता था ये मेरी टाई कितनी इंपॉर्टेंट थी, पर शैंग दिल ही दिल में बहुत खुश हो रहा होता है और उसे कहने लगता है कि तुम टाई चाहते हो ना, मेरे पास बहुत तरह की टाइज हैं, मैं तुम्हें लाकर वो दिखा देता हूँ। अपने असिस्टेंट को कॉल करता है और वो काफी ज्यादा टाई की कलेक्शंस को ले आती है। और फिर शैंग कहने लगता है कि चैंगची अपने लिए एक टाई को पसंद कर लो। तो चैंगची कहने लगता है कि तुम्हारी वजह से ये सब कुछ हुआ है तो टाई भी तुम भी मेरे लिए पसंद करो। और शैंग तो अपना काम करने के बाद जाने लगता है और गुआन दिखाई जाती है जो चैंगची की मॉम से मिलने के लिए आई होती है, क्योंकि उसे चैंगची से पता लगा था कि उसकी मॉम की तबीयत काफी खराब है। तो वो पूछने लगती है कि क्या आप ठीक है आंट? तो वो कहने लगते हैं कि तबीयत तो नहीं खराब, बस स्किन का थोड़ा मसला है, देखो मेरी स्किन पर एलर्जी हुई हुई है ना। तो गुआन ये सुनकर उन्हें कुछ क्रीम्स वगैरह बताने लगती है। इतने में वहाँ पर चैंगची भी आ जाता है और चैंगची आकर गुआन से कहने लगता है कि नेक्स्ट टाइम जब भी तुम आओ ना तो मुझे बता कर आना ताकि मैं भी आ जाऊँ। और फिर चैंगची की माँ उन दोनों को अकेले छोड़कर वहाँ से चली जाती हैं। चैंगची उसे अपने रूम में ले आता और आकर अपनी टाई को देने लगता है, कहने लगता है कि तुम इसे रख दो, ये थोड़ी जल गई थी। तो गुआन पूछने लगते हैं कि ये तुम्हें किसने दी? चैंगची कहता है कि मिस गु ने दी है। ये सुनकर गुआन कहने लगती है कि मिस गु कौन है? अब चैंगची तो मिस गु गुआन को समझ रहा होता है, पर उसके जाने के बाद गुआन को समझ आ जाता है कि मतलब इसको गुशैन ने दी है। तो वो उसके वार्डरोब भी जाकर देखते हैं तो वहाँ पर उसको उसके बर्थडे की गिफ्ट के साथ साथ वो कार्ड भी मिल जाता है जिस पर लव you और मिस गो लिखा होता है। इसी से उसे गुशैन की बातें याद आ रही होती है कि किस तरह उसे चैंगची के बारे में ये पता है कि उसे सी फूड से एलर्जी है और भी उसकी काफी बातें उसे याद आ रही होती हैं, पर वो वहाँ उसे तो कुछ नहीं बोलती बल्कि गुशैन के पास मिलने के लिए चली जाती है। गुशैन अपनी सिस्टर को आए देखकर कहने लगती है कि आज आप कैसे आ गई सिस्टर? तो गुआन कहने लगती है कि लास्ट टाइम तुम हमारी पार्टी पर नहीं आई थी और अब तो चैंगची की टू डेज बाद बर्थडे है, क्या तुम आओगी? तो गुशैन कहने लगती है कि हाँ हाँ मैं क्यों नहीं आऊंगी, वो लास्ट टाइम मुझे हॉस्पिटल से कॉल आ गई थी तो मैं वहाँ चली गई, इसलिए सॉरी मैं नहीं आ पाई। और गुआन को तो उसकी ये बातें हजम नहीं हो रही होती, फिर कहने लगती है कि मैं चैंगची के लिए गिफ्ट लेने का सोच रही हूँ तो तुम मुझे बता सकते हो कि मुझे किस तरह का शूज लेना चाहिए? तो गुशैन कहने लगती है कि उसको इस तरह का डिजाइन नहीं पसंद और उसको ये चीज नहीं पसंद। उसकी ये सब बातें सुनकर गुआन कहने लगती है कि तुम्हें तो चैंची के बारे में बहुत कुछ पता है। तो गुशन पहले तो उसे देखने लगते है, फिर कहने लगती कि सिस्टर हम दोनों साथ में पढ़े हैं तो इसलिए उसके बारे में कुछ बातें पता हैं। और फिर उसे वॉशरूम का कहकर वहाँ से चली जाती है। और जब वॉशरूम की तरफ जा रही होती है तो दो लड़कियों को आपस में बातें करते हुए सुनती है कि आज मुझे मिस्टर शैंग एक कॉन्ट्रैक्ट पर लेकर जा रहे हैं और काफी तारीफें भी करने लगती है कि वो तो बहुत हैंडसम और रिच है। पर उनकी ये सब बातें सुनकर गुशैन को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। और गुआन जो वहाँ से वापस जा रही होती तो उसको रास्ते में लुइया मिल जाता है। वो उसे कहने लगता है कि कैसा इत्तेफाक है, मैं यहीं पर आ रहा था और अपनी एक गर्लफ्रेंड जिसके साथ मैं डेट कर रहा हूँ उसको भी लाने वाला था, पर वो किसी काम की वजह से बिजी हो गया और मेरे पास दो टिकट्स हैं, क्यों ना तुम मेरे साथ मूवी देखने के लिए चलो। पर गुआन उसकी बात पर नहीं मान रही होते, कहते हैं कि नहीं नहीं मुझे घर जाना है। पर वो कहने लगता है कि अब देखो तुम यहाँ तक आ ही गई हो तो हम मूवी भी तो देख लेते हैं। फिर गुआन उसके साथ मूवी देखने के लिए मान जाती है और शैंग दिखाया जाता है जो अपने कॉन्ट्रैक्ट के लिए आया होता है। और गुशैंग घर पर बैठी बस यही सोच होती है कि वो उसी लड़की के साथ होगा और उसी लड़की की बातें याद कर रही होती है और फिर बैठकर नॉवल पढ़ने लगती है। उस नॉवल पे लिखा होता है कि आपको लड़की को किस तरह अपनी तरफ लाना होता है, उसको कॉल करके बस ये कह दो कि मैं ठीक नहीं हूँ तो वो खुद ब खुद आपके पास आ जाएगा। पर गुशैन को तो ये सोचकर भी बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, कहने लगती है कि पता नहीं लोग किस तरह की बातें नॉवल में लिख देते हैं। और शैंग जो सबके साथ बैठकर ड्रिंक वगैरह कर रहा होता है तभी उसे गुशैन की कॉल आती है। वो तो गुशैन की कॉल देखकर खुश हो रहा होता है कि आज तो मेरी वाइफ ने मुझे कॉल की है, तो बाकी सबको बता के जाता है कि मेरी वाइफ ने कॉल किया तो मैं बाहर जाकर बात कर रहा हूँ। ये कहकर बाहर आकर गुशैन से बात करने लगता है और गुशैन उसे गुस्सा होकर कहने लगती है कि तुम कहाँ पर हो, तो वो कहने लगता है कि मैं काम के लिए आया हूँ, क्यों क्या हुआ। तो गुशैन नॉवल के मुताबिक कहने लगते हैं कि मेरी थोड़ी तबीयत नहीं ठीक। ये सुनते साथ ही शैंग जल्दी से डॉक्टर को कॉल करके घर पर भेजने लगता है। पर उसी टाइम गुशैन उसे मना कर देते हुए कहने लगती है कि मैंने ये भी नहीं कहा कि इतनी ज्यादा तबीयत खराब है, बस थोड़ी सी है। और हाँ मैंने ये भी कहना था कि वापसी पर सोया सॉस ले आना, क्योंकि मैं जब राइस बना रही थी तो मुझे सोया सॉस की जरूरत थी, पर वो वहाँ पर नहीं था, मुझे लगता है घर पर खत्म हो गया है। शैंग को तो मजा आ रहा होता है उसकी इतनी प्यारी क्यूट क्यूट बातें सुनकर। और गुशैन जो उसको बाय कर देती है, पर शैंग को पहले तो इसका इतनी जल्दी कॉल कट करना अच्छा नहीं लगता, फिर कहने लगता है कि वैसे बातें तो वो क्यूट कर रही थी। और गुशैन उसकी कॉल को कट करने के बाद जल्दी से सोया सॉस को छुपाने के लिए चली जाती है और गुआन लुई के साथ दिखाई जाती है जो मूवी देखकर वापस आ रही होती है। और चैंगची जो उसको ढूंढ रहा होता है वो लुई के साथ उसको देख लेता है और आकर कहने लगता है कि तुमने मुझे बताया ही नहीं, मैं तुम्हें लेने के लिए आ जाता। पर चैंगची को लुई बिल्कुल भी पसंद नहीं होता। लुई कहने लगता है कि हमने साथ में मूवी देखी है और उसकी ये सब बातें कहने के बाद लुई तो वहाँ से चला जाता है, पर चैंगची पीछे से गुआन को कहने लगता है कि प्लीज इससे दूर रहा करो, मुझे ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, तुम्हें भी इससे दूर रहना चाहिए। पर गुआन जिसको अभी तो चैंगची अच्छा नहीं लग रहा होता, और गुशैन उसका घर पर वेट कर रही होती है कि अभी तक शैंग क्यों नहीं आया, उसको मेरी जरा भी फिक्र नहीं है। पर तभी इतने में शैंग आ जाता है तो उसे देखकर जल्दी से वो बुक पकड़ लेती जैसे कि मैं पढ़ रही थी। और शैंग तो उसको आते साथ पहले नेकलेस पहनाता है, कहने लगता है कि तुमने सोया सॉस मांगा था ना, ये देखो नेकलेस में ला दिया है। तो कुछ शैंग कहने लगती है कि क्या मतलब किसने डिजाइन किया है, तो शैंग कहता है कि मैंने किया है। और फिर पूछने लगता है कि अच्छा अच्छा राइस कहाँ है, और राइस लेने के लिए किचन में तो जाता है पर साथ में उसकी छुपाई हुई सोया सॉस भी ढूंढ कर ले आता है और आकर कहने लगता है कि ये तो मुझे मिल गई है। तो गुशैन तो ऐसे फील करवाती है कि जैसे तो उसे पता ही नहीं, और कहने लगती है कि अच्छा ये तुम्हें मिल गई, मैंने तो इसको इतना ढूंढा पर मुझे नहीं मिली। फिर शैंगशी गुशैन को कहने लगता है कि चलो हम साथ में बैठकर खाते हैं ना, पर गुशैन उसे ये कहकर वहाँ से चली जाती है कि नहीं मुझे सोना है, मैंने पहले ही खा लिया था। और शैंग उसके जाने के बाद सोचने लगता है कि मैं जल्दी जल्दी में घर आया ये सुनने के लिए कि मैंने खा लिया है। और सुबह में जब गुशैन उठती है तो उसके कपड़े वगैरह उठाती है और कपड़ों की स्मेल देखकर कहने लगते हैं कि ये मेरी परफ्यूम तो नहीं है। गुशैन दिखाई जाती है जो प्लांट्स वगैरह को पानी दे रही होती है, पर उसके दिमाग में मस्ती आती है तो शैंग की तरफ वो वाला पानी वाला पाइप कर देती है, जिसकी वजह से शैंग को तो ऐसा लग रहा होता है कि जैसे उसके ऊपर सच में बारिश आ गई है। वो तो बारिश का कहने के लिए जैसे ही गुशैन की तरफ देखता है तो कहने लगता है कि गुशैन तुम ये क्या कर रही हो, और उसको इस तरह करते देखकर उसके साथ उसी तरह इंजॉय करने लगता है। और इसी तरह उसको अपनी हाई स्कूल की बातें भी कुछ याद आ रही होती हैं। और दोनों जब एक दूसरे के ऊपर पानी फेंकना बंद कर देते हैं तो शैंग आकर गुशैन को हक कर लेता है। हमें इनके फ्लैशबैक में हाई स्कूल का टाइम दिखाया जाता है जहाँ पर शैंग और गुशैन दोनों इकट्ठे ही बैठे होते हैं। गुशैन से टीचर एक क्वेश्चन पूछने लगते हैं पर गुशैन को मैम की बात का पता नहीं लगता और शैंग नीचे से बताने लगता है। गुशैन को तो लगता है कि बिल्कुल ठीक बता रहा है, पर बाद में पता लगता है कि मैम ने तो कुछ और पूछा था और ये क्या बता रही है। इसी वजह से दोनों को सजा मिल जाती क्योंकि मैम को पता लग गया था नीचे से शैंग बता रहा है। दोनों भाई खड़े होकर बातें करने लगते हैं। पहले तो गुशैन को शैंग पर गुस्सा होता है पर फिर बाद में सही हो जाती है और उनका तीसरा फ्रेंड भी बाहर आ जाता है जो अंदर क्लास में सो रहा था। इन्हीं सब बातों को याद करते हुए शैंग खुश हो रहा होता है और इतने में उसको गुशैन का मैसेज भी आ जाता है कि तुम क्या कर रहे हो। गुशैन और शैंग दोनों ही मैसेज पर बातें वगैरह करने लगते हैं और शैंग उसे कहने लगता है कि आज हमने चैंगची के घर पर जाना है ना, तो मैं तुम्हारे साथ चलूंगा। गुशैन तो खुश हो जाती है पर इतने में शैंग के पास उसका फ्रेंड आकर बताने लगता है कि तुम्हें पता है जो हम कॉन्ट्रैक्ट करने वाले थे किसी के साथ, उनके साथ पहले से ही लुइये ने कॉन्ट्रैक्ट साइन कर दिया है। ये बात सुनकर शैंग कहने लगता है कि लुइये फिर से अपनी कोई पुरानी चाल खेलना चाहता है ना। इससे पता लगता है कि लुइये पहले भी इनके साथ ऐसी हरकतें कर चुका है। तो शैंग कहने लगता है कि इसके बारे में पता लगवाओ, इसके कॉन्ट्रैक्ट कहाँ कहाँ चल रहे हैं और कहाँ कहाँ ये फेक काम कर रहा है। और गुआन दिखाई जाते है जो वांग के साथ चैंगची के घर पर आती है। आगे से चैंगची की मॉम कहने लगती है कि तुम्हें तो चैंगची ने लेने के लिए नहीं जाना था। गुन कहने लगती है कि मुझे तो नहीं पता, ना ही मेरी चैंगची से बात हुई है। तो फिर भी उसकी मॉम उनको अंदर बिठा लेती है और वांग सेल्फीज वगैरह लेने लगती है ताकि वो मोबाइल गोआन को दिखा पाए और गोआन वो वाली मॉल वाली पिक्स देख ले जिसमें गुलशन टाई लेने के लिए गई थी।
और सच में ऐसा होता है। पिक्स देखने के लिए जब गुआन मोबाइल पकड़ती है तो वो वाली पिक्स भी देख लेती है। और यहाँ दूसरी तरफ शैंग दिखाया जाता है जो उसी आदमी के पास पहुँच जाता है जहाँ पर उनकी कंपनी कॉन्ट्रैक्ट करने वाली थी, पर पहले से वहाँ पर आकर लुई बैठा होता है। वो भी जाकर बॉस से बातें वगैरह करने लगता है। ये देखकर लुई कहने लगता है कि मैं यहाँ पर कुछ बातें करने के लिए आया हूँ, तो शैंग तुम यहाँ से जा सकते हो। पर शैंग कहने लगता है कि उन बातों से पहले मेरी बातें भी सुन लो। उसके सारे फेक कामों वाली फाइल उसके सामने रख देता है। कहने लगता है कि अब इसके आगे तुम कॉन्ट्रैक्ट साइन करना चाहते हो या नहीं करना चाहते, और जिसके साथ उसका कॉन्ट्रैक्ट हो रहा था उसे भी सारी बातें बता देता है। कहने लगता है कि अब आगे आपकी मर्जी, ऐसे इंसान के साथ आप क्या करना चाहेंगे। ये सब बातें कहकर वहाँ से शैंक तो चला जाता है और पीछे पीछे वो बॉस भी चला जाता है। कहने लगता है कि मैंने तुम्हारे साथ कॉन्ट्रैक्ट नहीं करना। और लुई जो पीछे अकेला रह जाता है उसे शैंक पर गुस्सा आने लगता है। और गुशैन दिखाई जाती है जिसके रास्ते में जाते हुए कार खराब हो जाती है और पास से ही चैंगची गुजरने लगता है तो वो गुशैन को जैसे ही देखता है तो उसके पास आकर पूछने लगता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो। तो वो कहने लगती है मेरी कार खराब हो गई है। तो चैंगची उसे कहने लगता है कि तुम मेरे साथ आ जाओ, इस कार को यहीं पर छोड़ दो। और जैसे ही चैंगची गुशैन को लेकर घर पर पहुंचता है तो गुआन शैंशी को चैंगची के साथ देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा होता, क्योंकि उसको वही टाई वाली बात याद होती है। और चैंगची जो उसकी इतनी ज्यादा केयर वगैरह कर रहा होता है, जबकि गुआन उसके लिए टॉवल लेकर आई थी, पर वो गुशैन को उससे साफ करने लगता है और फिर वो उसके लिए गुआन के कपड़े भी लेने चला जाता है। गुआन इन सारी बातों को नोट कर रही होती है। चैंगची जाकर गुशैन को वो कपड़े वगैरह देता है। कहने लगता है कि तुम्हारी सिस्टर के ही हैं तो तुम इजीली इसको पहन सकती हो। वो गुआन को तो बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा होता। चैंगची उसे कपड़े देने के बाद जैसे ही गुआन के पास आता है पर गुआन उसको ज्यादा अपने क्लोज नहीं आने दे रही होती। फिर जब वो शॉवर लेने के लिए चला जाता है और शॉवर लेकर जैसे ही आता है तो गुआन उसको एक चीज पीने के लिए देने लगती है, पर चैंगची कहने लगता है कि ये तुम जाकर ना गुशन को दे दो, वो ज्यादा मुझसे भीगी है बारिश में। अब इस बात पर तो गुआन को गुस्सा आ जाता है, वो उसी ग्लास को नीचे फेंकती है। ये देखकर चैंगची कहने लगता है कि क्या हो गया है, तो वो कहने लगती है कि तुम्हें हर बात पर गुशन की याद आ रही है। तो चैंगची कहने लगता है क्योंकि वो तुम्हारी सिस्टर है। गुआन तो उसको अच्छी खासी बातें सुनाने लगती है। इतने में उनके रूम के बाहर गुशन भी आ जाती है। गुशन भी खड़े होकर उनकी बातें सुनने लगती है। गुआन कहने लगती है कि तुम्हें उसकी इतनी फिक्र इसलिए हो रही है ना क्योंकि तुम उसको लाइक करते हो। चैंगची कहने लगता है कि नहीं, ऐसी बात तो बिल्कुल भी नहीं है। पर गुआन उसे कह देती है कि पर गुशन तुम्हें लाइक करती है। ये सुनकर गुशन तो बिल्कुल शौक में होती है और चैंगची कहने लगता है कि अगर तुम्हारी सिस्टर ने ये बात सुन ली तो उसको कितना बुरा लगेगा। इतने में वो डोर की तरफ देखता है तो गुशन वहीं पर खड़ी होती है। वो तो वहाँ पर चैंगची का कोट वापस करने के लिए आई थी, पर उसकी सिस्टर उसको देखकर कहने लगती है कि अब तुम यहाँ पर आई गई हो तो तुम्हारे सामने सारी बात होगी। उन दोनों को सामने बिठा लेते हो, कहने लगते हैं कि तुम दोनों एक दूसरे को लाइक करते हो ना, तो मुझे दरमियान में क्यों लेकर आए, दोनों ने एक दूसरे से शादी कर लेनी थी ना। पर गुशन और चैंगची कहने लगते कि नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, तुम ऐसे इतनी बड़ी बात बना रही हो। तो गुआन कहने लगती है कि अच्छा ऐसी बात है, तो टाई लाकर दिखाने लगते, कहने लगती है कि ये किसकी है और किसने दी है। तो चैंगची कहते हैं कि ये तुमने नहीं दी। तो गुआन कहती है कि मैंने पहले कभी तुम्हें गिफ्ट पार्सल करवाया है जो अब मैंने करवाना था। पर चैंगची को तो यही लग रहा होता है कि ये गुआन ने दी है। पर गुआन कहती है कि नहीं, ये मैंने नहीं बल्कि गुशन ने दी है। और वही बड़े वाला कार्ड लाकर दिखाने लगती है और गुशन भी उसको पढ़ने के बाद कहने लगती है कि नहीं सिस्टर, ऐसी बात नहीं है, मैंने नहीं दी। और फिर थोड़ा टाइम बाद कहती है कि मैंने टाई ली थी पर मैंने चैंगची को नहीं दी।
तो गुआन कहती है कि पहले तुमने कहा तुमने ली नहीं और अब कह रही हो ली है पर दी नहीं, तुम कहना क्या चाहती हो। और इतने में हमें शैंग दिखाया जाता है जो चैंगची के घर पर आ जाता है, नीचे से मेड से पूछता है कि गुशैन को आपने देखा है, तो वो बताती है कि वो ऊपर है। उसकी इस बात के बाद शैंग भी चैंगची के रूम की तरफ आता है और देखता है कि वो तीनों आपस में इसी टॉपिक पर बात कर रहे होते हैं और शैंगशी चुप करके उनकी बातों को सुनने लगता है। और कुछ टाइम सुनने के बाद शैंगशी भी वहाँ पर आ जाता है और अपनी वाइफ को कहने लगता है कि तुम रो क्यों रही हो, यहाँ पर क्या हुआ है। और फिर कहने लगता है कि गुआन मैंने तुम्हारी सारी बातें सुन ली हैं और कहने लगता है कि तुम लोग अपने आप को समझते क्या हो, क्या तुम लोगों को मेरी वाइफ ऐसी लगती है। और ये भी बता दूं कि ये जो तुम्हारे जैसी टाई है ना, वो टाई इसने मुझे गिफ्ट दिया और उसको उतार कर अपनी टाई दिखाने लगता है। गुआन तो ये देखकर बिल्कुल शॉक हो जाती है और शैंगशी उसको और भी यकीन करवाने के लिए बिल भी दिखा देता है कि इसने एक ही टाई लिया, वो भी मेरे क्रेडिट कार्ड से। चैंगची इन सब बातों को सुनने के बाद कहने लगता है कि शैंग सॉरी इसने ऐसा किया। तो शैंग कहने लगता है कि नहीं नहीं कोई बात नहीं, मेरी वाइफ बहुत अच्छा है, देखना वो तुम लोगों को ऐसे ही माफ कर देगी। ये बात कह के जब शैंगशी गुशैन की तरफ देखने लगता है तो ये देखकर गुशैन भी उन्हें कहने लगती है कि हाँ हाँ मैं तुम लोगों से माफी मांगती हूँ जो आप दोनों के दरमियान मेरी वजह से झगड़ा हुआ है। फिर शैंग कहने लगता है कि अब तुम लोग को यकीन आ गया है ना, और साथ में गुशैन से कहता है कि अब चाहे जो भी हो, जो भी तुम्हें बुली करे उसका मुंह तोड़ जवाब देना, कभी भी किसी से डरने की जरूरत नहीं, आखिर तुम मेरी वाइफ हो और मेरी फैमिली की सबसे बड़ी बहू हो, तो कभी भी किसी से बुली होने की जरूरत नहीं है। शैंग जब इतनी ज्यादा बातें बोल रहा होता है ये देखकर गुशैन उसको अपने हाथ से कंट्रोल करने लगती है और साथ में गुशैन कहने लगती है कि चलो हमें अब चलना चाहिए। ये देखकर और इतनी दर्द के बाद शैंग कहने लगता है कि हाँ हाँ चलो हम चलते हैं। और वहाँ से जब गुशैन को लेकर जाने लगता है तभी वापस आकर अपनी टाई को गुआन के पास से लेने लगता है, पर चैंग को लगता है कि पता नहीं ये क्या करने आया है। चैंग के आगे आने के बाद भी शैंग उसके हाथ से वो अपनी टाई लेकर चला जाता है और कहने लगता है कि ये मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और शैंग वहाँ से गुशैन को लाने के बाद कहने लगता है कि सॉरी मैं आने में लेट हो गया, तुम्हें मेरी वजह से इनसे बातें सुननी पड़ी, अगर मैं तुम्हारे साथ ही आ जाता तो ये सब सुनने को तुम्हें ना मिलता। गुशैन कहने लगती कि पर वो तो मेरी सिस्टर थी जो मुझसे इतना प्यार करती है। ये सुनकर शैंग उसको गले लगा लेता है। फिर शैंग इस सब के बाद वांग के बारे में पता करके वांग के पास जाता है और वांग जो अपनी फ्रेंड्स के पास खड़ी होती है तो वो आकर पूछने लगता है कि तुम लोगों में क्या बात हो रही है। तो वांग कहने लगती है कि ये लोग मेरी ड्रेस के बारे में काफी अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं, कह रहे हैं कि बहुत अच्छा है और तुम पर भी काफी अच्छा लग रहा है। ये सुनकर शैंग कहने लगता है कि अच्छा चलो मैं भी देखता हूँ। तो पहले कहता है कि हाँ ड्रेस तो काफी अच्छा है और फिर कहने लगता है कि मैंने ड्रेस का डिजाइन का काफी अच्छा है पर तुम इसमें जरा अच्छी नहीं लग रही। ये सुनकर वांग को तो अच्छा नहीं लगता और फिर शैंग कहने लगता है कि वो टाई चैंगची को तुमने दी थी ना, और ये सोच कर दी थी ताकि गुशैन का नाम आ जाए। तो मैं तुम्हें एक बात कह दूं, आइंदा के बाद गुशैन को यूज करने की जरूरत नहीं है, मेरे सामने उसका इमेज खराब करने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि मेरे सामने वो वैसी ही रहेगी जैसे वो पहले है, बल्कि तुम मेरी नजरों में गिर चुकी हो।
और एक बार और कह दूं, अपने यूज के लिए गुशैन को बिल्कुल भी यूज मत करना। ये कहकर वो वहाँ से चला जाता है। वांग उसके जाने के बाद रोने लगती है। चैंगची दिखाया जाता है जो गुआन के पास ही बैठा होता है। गुआन को अभी भी यकीन नहीं होता, कहने लगती है कि क्या तुम दोनों सच में एक दूसरे को लाइक नहीं करते? चैंगची कहने लगता है कि हाँ, हम सच में एक दूसरे को लाइक नहीं करते। तो गुआन उससे वही वाली पिक के बारे में पूछने लगते हो, कहने लगती है कि उसके पीछे ये सब कुछ क्यों लिखा हुआ था। तो चैंगची उसको याद करवाने लगता है कि जब हम हाई स्कूल में थे तो एक जगह घूमने के लिए गए थे, वहाँ पर हमने पोएम याद करनी थी, तो उसी पोएम में तुम्हें ये लाइन अच्छी लगी थी। इसी बात पर गुआन को वो वाली बात याद आ जाती है और चैंगची के गले लग जाती है और कहने लगती है कि सॉरी, मुझे माफ कर दो, मैंने तुम पर इतना बड़ा इल्जाम लगाया। तो चैंगची कहने लगता है कि कोई बात नहीं। और फिर इसी तरह चैंगची की बर्थडे का टाइम आ जाता है। चैंगची बर्थडे से पहले ये विश करता है कि आज जो भी गुशैन और शैंगशी के साथ हुआ है वो उसके लिए मुझे माफ कर दें। और कैंडल ब्लो करने के बाद सब लोग उसको गिफ्ट देने लगते हैं। गुआन भी उसको एक गिफ्ट देती है जो चैंगची को काफी ज्यादा अच्छा लगता है और वो गुआन को जब हग करता है तो सब लोग कहने लगते हैं कि किस करो किस करो। चैंगची भी उन सब की बातें सुनने के बाद गुआन को किस कर लेता है। और इसी पार्टी के बाद गुशैन ने काफी ज्यादा ड्रिंक कर ली होती है। वो शैंगशी के आगे आगे चलती हुई जा रही होती है। शैंगशी उसके पीछे पीछे उसको सर्दी से बचाने के लिए कुछ ना कुछ दे रहा होता है। यहाँ तक कि गुशैन इतनी ज्यादा ड्रंक हुई होती है तो वो शैंगशी का फेस पकड़ के कहने लगती है कि तुम काफी क्यूट और हैंडसम भी हो, तो कितनी लड़कियों को तुमने रिजेक्ट किया होगा और कितनों को तुम पसंद करते हो। इस बात पर शैंगशी कहने लगता है कि मैं बस एक को ही पसंद करता हूँ। इससे पहले शैंगशी उसका नाम लेता पर गुशैन कोई ना कोई और बात करने लगती है। तो शैंगशी उससे भी उसके सिगरेट वगैरह पूछने लगता है और कहने लगता है कि क्या तुम चैंगची को अभी भी लाइक करती हो। इस पर गुशैन हाँ तो कहते हो, साथ में कहने लगते हैं कि पर चैंगची मेरा ब्रदर इन लॉ है तो इसलिए मैं उसको लाइक नहीं करती, बस मैं कभी भी उसके लिए जान दे सकती हूँ क्योंकि एक दफा मेरे पीछे कुछ लड़के लग गए थे जिससे बुली होते हुए मुझे चैंगची ने बचाया, तो यहाँ तक कि मुझे बचाने के चक्करों में उसने नाइफ भी लगवा ली थी, पर मुझे सही से फेस नहीं नजर आया था, बस मैंने उसकी टी शर्ट को देखा था। तो शैंग कहने लगता है कि तुम्हें क्या सच में लगता है कि उस टाइम तुम्हें चैंगची ने बचाया था? तो गुशैन कहने लगती है कि हाँ, क्योंकि जब मैं हॉस्पिटल में एडमिट थी तो मैं चैंगची को देखने के लिए गई थी, उसने वही वाली सेम टी शर्ट पहनी हुई थी, इससे मुझे कंफर्म हो गया था कि मुझे चैंगची ने ही आकर बचाया है। फिर से शैंगशी उससे पूछने लगता है कि क्या तुम्हारे दिल में अभी भी चैंगची है? इस बात का गुशैन कोई भी आंसर नहीं देती बल्कि वहाँ से जाने लगती है। और दोनों जब घर पर पहुँचते हैं तो गुशैन इधर उधर लगते हुए रूम की तरफ जा रही होती है, पर शैंगशी ने उसको पकड़ा होता है। गुशैन उससे अपने आप को छुड़वाने के बाद कहती है कि तुम कौन हो और मेरा शैंगशी कहाँ पर है, मैं उसको बहुत मिस कर रही हूँ, पर उसने मेरे साथ बहुत गलत भी किया था और यहाँ तक कि वो मुझे हाई स्कूल में भी तंग करता था और मैं लाइफ में सिर्फ तीन दफा सैड हुई हूँ। पहली बार जब मेरी मॉम ने ही मुझे छोड़ दिया, उन्होंने मुझे अपनाने से मना कर दिया तो गो फैमिली ने मुझे अडॉप्ट किया और उसके बाद शैंगशी ने मुझे पैसों से खरीद लिया और धक्के से मुझसे शादी करने लगा। उसने कभी मुझसे नहीं पूछा कि मैं क्या चाहती हूँ। मैरिज से पहले तो एक बार पूछ लेता कि मैं उसे शादी करना भी चाहती हूँ या नहीं चाहती, पर वो क्यों ऐसा करेगा? उसने तो मेरी मॉम को पैसे दिए थे ना मुझे लेने के लिए। मैं कभी भी अपनी लाइफ से खुश नहीं हुई और उसने मुझे शादी के बाद इतने अच्छे से ट्रीट नहीं किया। ये सब बातें कहते हुए रो रही होती है और शैंगशी दिल ही दिल में सोचा होता है कि गुशैन मैं कभी भी तुम्हें पहले जैसा ट्रीट नहीं करूंगा बल्कि उससे बहुत ज्यादा अच्छे से ट्रीट करूंगा।
और उसको जब बेड पर सुला देता है तो कहने लगता है कि गुशैन मुझे माफ कर देना जो भी मैंने तुम्हारे साथ पहले किया, पर ऐसा अब कभी भी नहीं होगा। और इन्हीं सब बातों के बाद शैंग भी उसके साथ ही सो जाता है। और सुबह में जब शैंग देखता है कि गुशैन उठ गई है तो जल्दी से उसके पास जाता है और पूछने लगता है कि क्या तुम सही हो गई हो, रात से सर तो नहीं दर्द हो रहा? पर आगे से गुशैन कहने लगते हैं कि मुझे भूख लगी है तो मुझे तुम क्या खाना खिला दोगे? ये सुनते साथ ही शैंग उसके लिए खाने का अरेंजमेंट करने के लिए चला जाता है और गुशैन तो इस बिहेवियर के बाद काफी खुश होती है। और फिर जब खाना खाने के लिए शैंग के साथ बैठी होती है तो शैंग को एक कॉल आ रही होती है, पर शैंग उस कॉल को अटेंड नहीं कर रहा होता। तो गुशैन कहती है कि तुम्हारी कंपनी से आ रही है ना, तो अटेंड करो ना। पर शैंग आगे से कहने लगता है कि नहीं नहीं आज मैं कंपनी नहीं जाऊंगा बल्कि घर पर ही तुम्हारे साथ रहूंगा। पर इतने में ही गुशैन को एक कॉल आती है जो शैंग की कंपनी की तरफ से ही होती है। वो असिस्टेंट गुशैन को बताने लगते हैं कि शैंग का कंपनी आना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उनकी जिनके साथ मीटिंग होने वाली है उनके साथ मीटिंग उनकी बहुत इंपॉर्टेंट है। उसकी ये सब बातें सुनने के बाद गुशैन शैंग से कहने लगती है कि जो मैं कहूँगी क्या तुम वो करने के लिए तैयार हो? शैंग कहता है कि मैं घर पर ही क्यों हूँ, अगर मैंने तुम्हारी बात नहीं मानी तो गुशैन भी कह देती है कि चलो फिर ठीक है कंपनी जाओ। इस बात पर शैंग कहने लगता है कि नहीं नहीं मैंने तुम्हें कहा ना मैंने कंपनी नहीं जाना। गुशैन उसे कहने लगती है कि तुम्हारी मीटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है इसलिए तुम्हें कंपनी जाना होगा। अब गुशैन ने कह दिया था तो गुशैन को कंपनी के लिए जाना पड़ता है और साथ ही साथ गुशैन शैंग के साथ जाती है उसकी वाइफ बनकर अपनी पूरी कंपनी को अच्छे से दिखाने लगता है, कहने लगता है कि तुम्हें यहाँ पर जिस चीज की कमी लग रही है वो तुम बता सकती हो। ये बात सुनने के बाद गुशैन कहने लगते हैं कि हाँ एक चीज की कमी है, तो वो भी कैट्स की कमी बताती है। कहने लगती है कि कंपनी में कैट्स होना जरूरी है, वो भी प्यारी सी ब्राउन कलर की होनी चाहिए। इसी बात पर शैंग अपनी असिस्टेंट को ऑर्डर दे देता है कि कैट का जल्दी से जल्दी अरेंज करो। ये कहने के बाद वो गुशैन को लेकर कंपनी के अंदर एंटर हो जाता है जहाँ पर उसके फ्रेंड्स वगैरह पहले से वेट कर रहे होते हैं मीटिंग के लिए। तो जीलियो कहने लगता है कि आज तुम दोनों कैसे साथ में आ गए? गुशैन कहते हैं कि जब हम हस्बैंड वाइफ हैं तो हम साथ में क्यों नहीं आ सकते? और शैंग का हाथ पकड़ ही रही होती है। जैसे ही शैंग उसका हाथ पकड़ने लगता है वो वहाँ से जीलियो की बात सुनने के लिए चली जाती है। शैंग को अपने असिस्टेंट पर गुस्सा आ रहा होता है। वो उसको जाकर कहने लगता है कि तुमने मेरी वाइफ को वही चैट पर क्यों ऐड किया है, तुम हर बार पकड़कर मेरी शिकायतें उसको लगा देती हो। ये बात सुनकर गुशैन कहने लगती है कि तुम इस पर इतना क्यों चीख रहे हो, क्या हो गया है? अच्छी बात है ये मुझे सारी बातें बताती है, बल्कि ये इतना अच्छा काम करती है कि इसकी सैलरी भी ज्यादा होनी चाहिए। इस बात पर वो thanks कहने लगती है पर शैंग उसको चुप करवा देता है और फिर वो मीटिंग के लिए जाने लगते हैं शैंग के साथ। गुशैन भी मीटिंग के लिए जा रही होती है। शैंग तो उसके पीछे पीछे उसका पर्स पकड़ कर जा रहा होता है। चैंगची दिखाया जाता है जिसके पास गुन उसी जगह पर आई होती है। चैंगची उसे मना करने लगता है कि यहाँ पर काफी डस्ट होती है तो तुम्हें नहीं आना चाहिए। तो चैंगची कहने लगती है कि अच्छा पर मुझे कैसे पता लगेगा कि तुम कैसे डेकोरेशन कर रहे हो, आखिर मैंने भी तो बताना है। और इसी के साथ दोनों सेल्फीज वगैरह लेने लगते हैं। गुशैन जो शैंग की मीटिंग में होती है पर वो शैंग को इस तरफ देखी जा रही होती है और जैसे ही शैंग उसकी तरफ देखकर स्माइल करने लगता है तो आगे से गुशैन भी स्माइल करने लगती है। पीछे से जेलियो इन दोनों को ऐसे करते देख लेता है तो कहने लगता है कि मिसेस शैंग आपको क्या हो गया है? इसी बात पर गुशैन भी उसके साथ काम की बात करने लगते हैं। उन लोगों ने एक एक्टर को सिलेक्ट करना होता है जिसको वो अपनी कंपनी में बुलाने वाले थे। गुशैन को जो एक्टर अच्छी लगती है वो जीलियो को बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। वो कहने लगता है कि ये इतनी ज्यादा पॉपुलर भी नहीं है तो हमें इसको बुलाना चाहिए, पर गुशैन को वो बिल्कुल भी पसंद नहीं आती। इसी बात पर दोनों के दरमियान बेट लग जाती है कि अब शैंग पर है कि दोनों में से किसकी वाली को सिलेक्ट करता है। और ये सब उनकी लड़ाई शैंग भी देख रहा होता है। जैसे ही शैंग बताने लगता है कि आपकी बार हम कंपनी में किसको बुलाएंगे तो वो गुशैन वाली का कहता है। ये देखकर गुशैन तो खुश हो जाती है और समझ जाती है कि मतलब इसने बातें सुन ली थी। पर जीलियो जो कहने लगता है कि बॉस पक्की बात है ना कि आपने इसको ही बुलाना है, कहीं आपने गलत बटन तो नहीं प्रेस कर दिया। शैंग कहने लगता है कि नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है। और फिर जीलियो के पास आते हुए कहने लगता है कि मैं गलत नहीं हूँ, बल्कि ये कहो ना कि तुम बेट हार चुके हो। इस पर जीलियो को सब समझ आ जाता है, कहने लगता है कि तुम दोनों ने कब से टीम अप कर लिया। गुशैन ये वाली हार मैं बिल्कुल भी काउंट नहीं करने वाला। पर इस पर गुशैन सबको उठकर कहने लगते हैं कि आज की ट्रीट आप लोगों को जीलियो की तरफ से होने वाली है। जीलियो तो ये बात सुनने के बाद वहाँ से गुस्से में चला जाता है और शैंग उसके जाने के बाद कहने लगता है कि तुम खुश हो ना, चलो अब हमें भी चलना चाहिए। गुशैन पूछने लगते हैं कि हमने कहाँ पर जाना है। शैंग कहने लगता है कि तुमने खुद ही तो घर पर कहा था यहाँ पर एक पास में काफी अच्छी जगह है, तो तुम जाओगे तो तब तुम्हें पता लग जाएगा। ये कहकर वो उसको साथ ले जाता है और उसको जिस जगह पर उसने लेकर जाना था वो वही वाला एक्वेरियम होता है जहाँ पर वो बचपन में भी आया करते थे। ये दोनों तो इसी तरह यहाँ पर आकर बातें वगैरह करने लगते हैं। और हमें दूसरी तरफ हमारा दूसरा कपल दिखाया जाता है जो आज के दिन घूमने के लिए आया हुआ था। गुशैन जो डॉल्फिन के पास होती है तो शैंग भी उसको डॉल्फिन के साथ खेलते हुए किस कर देता है चिक पर। किस करवाने के बाद गुशैन भी थोड़ा शाय फील करने लगती है और फिर दोनों साथ में डॉल्फिन के शो को एंजॉय करने लगते हैं। और चैंगची और गुआनजो दोनों भी एक्वेरियम में पहुंच चुके थे। यहाँ पर पहुंचने के बाद चैंगची कहने लगता है कि तुम्हें याद है हम चारों यहीं पर आया करते थे। चारों में शैंगशी का भी जब नाम होता है तो गुआन थोड़ा सैड हो जाती है। इस पर चैंगची कहने लगता है कि मुझे पता है आज जो भी हुआ पर इसके लिए तुम्हें सैड होने की जरूरत नहीं है। शैंग और गुशैन दोनों आ रहे होते हैं तो शैंग जैसे ही चैंगची को आते हुए देखता है तो वो जल्दी से गुशैन का हाथ पकड़ लेता है। और इन चारों का जब आपस में आमना सामना होता है तो पहले तो इनकी हेलो हाई होती है और फिर वो चारों अपने अपने रास्ते चले जाते हैं। गुशैन और शैंग दोनों दिखाई जाते हैं जो दोनों ही फायरवर्क्स को देख रहे होते हैं। शैंग कहने लगता है कि मुझे पता है कि तुम्हें बचपन से फायरवर्क्स देखना बहुत अच्छा लगता है और तुम्हें इनसे डर भी नहीं लगता। इस बात पर गुशैन उसको देखने लगते हैं तो शैंग उसे सॉरी करने लगता है, कहने लगता है कि जो पहले मैंने तुम्हारे साथ इतना बुरा किया हमेशा से हाई स्कूल से लेकर अब तक, मुझे उसके लिए माफ कर दो। गुशैन पहले तो कुछ नहीं बोलते, फिर कहने लगती है कि मैंने तुम्हें माफ कर दिया। शैंग उसको फायरवर्क्स दिखाते हुए उसका हाथ पकड़ लेता है और यहाँ दूसरा कपल भी फायरवर्क्स को ही देख रहा होता है। वापस घर आकर शैंग गुशैन के पाँव वगैरह दोबारा होता है, कहने लगता है कि जैसे तुम आज खुश हो हमेशा ऐसे ही खुश रहना। चैंगची दिखाया जाता है जो अपने डैड के पास आता है और डैड से आकर कहने लगता है कि डैड अगर आपको पैसों की जरूरत है तो आप ये वाली मेरी सेविंग्स ले ले जो मैंने हमेशा से बचाई हुई है। अभी वो अपना कार्ड दे ही रहा होता है, इतने में उसके डैड को अरेस्ट करने वाले आ जाते हैं क्योंकि उसके डैड के कुछ चीजें वगैरह उनके हाथ लग गई थी। चैंगची उन्हें काफी रोकने की कोशिश करता है पर उसके डैड खुद ही नहीं रुकते बल्कि उनके साथ चले जाते हैं। अपने डैड के जाने के बाद चैंगची उनके ऑफिस में ही बैठा होता है और शैंग दिखाया जाता है जिसके तक भी ये बात पहुंच जाती है कि चैंगची की कंपनी बैंकरप्ट हो चुकी है। और दूसरी तरफ गोआन जिसको इस बात का पता चलता है तो वो जल्दी से चैंगची को कॉल करके कहने लगते हैं कि तुमने मुझसे प्रॉमिस किया था तुम कभी भी मुझसे कोई भी बात नहीं छुपाओगे, तो तुमने इतनी बड़ी बात मुझसे क्यों छुपा ली, हम मिलकर इसका रास्ता निकाल लेते। और चैंगची की कोई बात नहीं सुनती, खुद ही सारी बातें सुनाकर उसकी कॉल कट कर देती है। चैंगची तो उसकी कॉल के कट होने के बाद काफी रोने लगता है और शैंग अपने फ्रेंड्स वगैरह से सबसे पूछा होता है कि चैंगची ने ऐसा क्या किया जो उसकी कंपनी बैंकरप्ट हो गई। तो वो बताने लगता है कि मुझे लगता है उसके इन्वेस्टर्स ही ऐसे थे जिन्होंने उसके साथ ऐसा किया है और उसके स्टॉक के साथ कहीं ना कहीं लिंक शैंग का भी था जिसकी वजह से उसको भी अरेस्ट करने के लिए आ जाते हैं। और शैंग को वो लोग जब वहाँ से ले जाते हैं तो पीछे से जीलियो गुशैन को कॉल करता है, उसको सारी बात बता देता है। ये सुनते साथ ही गुशैन जल्दी से शैंग के लिए भागती है और शैंग जिसको उन्होंने अरेस्ट तो नहीं किया था और वो वहाँ से वापस आ रहा होता है तभी उसको आगे से गुशैन मिल जाते हैं और गुशैन जल्दी से उसे पूछने लगती है कि क्या तुम ठीक हो, ज्यादा कोई बड़ा मसला तो नहीं है। ये सुनते साथ ही शैंग उसको हग कर लेता, कहने लगता है कि तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ और कुछ भी नहीं हुआ इतना। और फिर शैंग कहने लगता है कि तुम्हें मेरी फिक्र हो रही थी, तो गुशैन कहने लगती है कि नहीं नहीं मुझे क्यों तुम्हारी फिक्र होने लगी। इस बात पर शैंग कहने लगता है कि चलो कोई बात नहीं, हम घर चलते हैं। और इधर गुआन दिखाई जाती है जो अपनी मॉम के पास बैठ कर रो रही होती है और कहने लगती है कि मॉम आपको कुछ करना चाहिए, पर उसकी मॉम साफ मना कर देते हो, कहने लगती है कि नहीं नहीं मैंने कुछ नहीं करना, बल्कि तुम भी उसे छोड़ दो, हम ऐसी फैमिली में कोई भी ऐसा रिश्ता नहीं रखना चाहते जिन्होंने ला के खिलाफ काम किया हो। भगवान इस बात को नहीं मानते और कहने लगते है कि मॉम मेरी उसके साथ एंगेजमेंट हुई और शादी भी उसी के साथ होगी। ये कहकर वो अपनी मॉम को वहीं पर छोड़कर चली जाती है गुस्से में और जाते साथ अपनी सिस्टर गुशैन को कॉल करती है, उसे कहने लगते हैं कि गुशैन अब तुम ही कुछ करो, तुम ही चैंगची को बचा सकते हो या तुम मेरे पास आ जाओ और शैंग को कहो वो उसके लिए कुछ करे। जब गुआन की कॉल कट होती है तो गुशैन शैंग से कहने लगती है कि तुम्हें चैंग के लिए कुछ करना चाहिए। चैंग कहता है कि इसके बारे में बाद में बात करेंगे और गुशैन गुआन के पास आ जाती है। गुआन कहने लगती है कि आज मैंने चैंग से मिलना था पर वो तो मेरी कॉल भी अटेंड नहीं करा, उसका नंबर बंद आ रहा है। गुआन कहने लगती है कि चलो हम उसको ढूंढने के लिए चलते हैं। गुआन तो उसको हर जगह पर जाकर ढूंढ होती है, यहाँ तक कि उसको क्लब में भी देखने जाती है पर वो उसे कहीं पर भी नहीं मिलता। और गुशैन जो सेपरेट में ढूंढ रही होती है उसको चैंगची मिल भी जाता है और चैंगची से जाकर बातें वगैरह करने लगती है, उसे कंफर्ट भी करती है। तो चैंगची कहने लगता है कि तुम पहली हो जिसने मुझे इस तरह कंफर्ट किया है, वरना हर कोई मुझे आकर बातें ही सुना रहा है। गुशैन कहने लगती है कि नहीं ऐसी बात नहीं है, बल्कि गुआन को भी तुम्हारी बहुत फिक्र हो रही है, वो तुम्हारा हर हाल में साथ देने के लिए तैयार है। और फिर चैंगची गुशैन के साथ जाने लगता है, तभी आगे से गुआन आ जाती है और कहने लगती है कि क्या तुम ठीक हो। चैंगची उससे सॉरी करने लगता है, कहने लगता है कि मैंने तुम्हें पूरी रात परेशान कर दिया, अब मैं ऐसा कभी भी नहीं करूंगा। तो गुआन कहने लगती है कि तुम्हें मुझसे एक प्रॉमिस करना होगा, तुम कभी भी मुझे ऐसा छोड़कर नहीं जाओगे बगैर गुड बाय कहे। तो चैंगची भी उससे प्रॉमिस कर लेता, दोनों वहाँ से जाने लगते हैं। चैंगची दिखाया जाता है जिसको गुआन की मॉम ने बुलाया होता है। अब गुआन की विलन मॉम ने आखिर क्या करना था, वो उसे पैसे देने लगते हैं और कहने लगते हैं कि तुम मेरी बेटी को छोड़ दो और इन पैसों से जो तुम करना चाहते हो वो कर सकते हो, अगर ये भी तुम्हें पैसा कम पड़ रहा है ना तो तुम मुझसे और भी मांग सकते हो। पर चैंगची उन्हें साफ मना कर देता है, कहने लगता है कि मैं किसी भी हाल पर गुआन को नहीं छोड़ूंगा, जो भी हो जाए। तो उसकी मॉम कहने लगती है कि तुम्हें क्या लगता है तुम्हारा बिजनेस वापस आ जाएगा, तुम लोगों की भूल है कि वो कभी वापस आएगा, और क्या तुम मेरी बेटी को अपने मतलब के लिए यूज तो नहीं करना चाहते। चैंगची कहने लगता है कि मैं क्यों ऐसा करूंगा, बल्कि मैं तो गुआन को लाइक करता हूँ और उसको कभी छोड़ने का सोच भी नहीं सकता। ये कहकर वो वहाँ से चला जाता है। शैंग अपने दोस्तों के साथ दिखाया जाता है, वो सोच रहे होते हैं कि अब उन्हें क्या करना चाहिए क्योंकि उनकी कंपनी भी खतरे में थी, उन्हें कुछ ऐसा करना था कि उनकी कंपनी भी बच जाए और चैंग को भी कुछ ना हो। इसी बारे में सोच रहे होते हैं तो उसका फ्रेंड कहने लगता है कि उनमें से एक इन्वेस्टर लुई भी था। लुई का नाम सुनते ही शैंग कहने लगता है कि हर बात में लुई क्यों आ जाता है। फिर शैंग को अपने डैड की कॉल आती है और हमें गुशन दिखाई जाती है जो शैंग से मिलने के लिए उसके ऑफिस तक आ जाती है और जैसे उसके ऑफिस पहुंचती है तो वो शैंग को अपने दोस्तों से बात करते हुए सुन लेती है। जो शैंग कह रहा होता है कि हम ये रिपोर्टर्स को कह देंगे कि हमारा कोई भी रिलेशन चैंगची के साथ नहीं है। इन सब बातों को सुनने के बाद गुशैन आकर कहने लगती है कि तुम कितने बुरे हो, तुमने तो अपना चैंगची के साथ रिलेशन भी खत्म कर दिया और उसके लिए लाया खाना फेंक कर वहाँ से चली जाती है। पीछे से जीलियो कहने लगता है कि भाई आपने उसको क्यों नहीं बताया कि आपने किस वजह से मना किया है, अगर आपके डैड आपको फोर्स ना करते तो आपने ऐसा नहीं करना था। पर शैंग कहने लगता है कि मेरे डैड अगर फोर्स ना भी करते तो मैंने फिर भी यही करना था क्योंकि इसी से हम बच सकते हैं। फिर गुशैन वहाँ से आने के बाद अपने बॉस के पास आ जाती क्योंकि अब उसने सोच लिया था कि वो चैंग की हेल्प खुद करेगी। इसी बारे में वो अपने बॉस से बातें वगैरह करती है और शैंग दिखाया जाता है जो सबके पास आकर उन्हें कहने लगता है कि तुम लोगों ने रिपोर्टर्स को जाकर क्या बोला था, क्या तुम लोगों को याद है ना, क्योंकि शैंग ने इन्हें भी यही कहा था कि हमने यही कहना है कि हम चैंगची को जानते भी नहीं हैं। इन्हीं सब बातों को कहने के बाद वो रिपोर्टर्स के पास चला जाता है और गुशैन दिखाई जाती है जिसके बॉस से इस बात का कोई भी सोल्यूशन नहीं निकल रहा होता। गुशैन कहने लगती है कि क्या कोई दूसरा रास्ता नहीं है, तो उसका बॉस बताता है कि तुम जितना आसान इस मसले को समझ रहे हो ना, ये मसला उतना आसान नहीं है, पर मैं फिर भी तुम्हें अपने फ्रेंड्स वगैरह के कॉन्टेक्ट नंबर दे देता हूँ, वो काफी प्रोफेशनल है, तुम्हारी हेल्प कर सकते हैं। गुशैन तो ये सुनने के बाद खुश हो जाती है। शैंग जो सारा टाइम कंपनी में ही होता है और उसी चैंगची के लिए काम कर रहा होता है। उसका फ्रेंड पूछने लगता है कि क्या तुम्हारे साथ गुशैन बिल्कुल ठीक हो गई है, पर शैंग बताने लगता है कि वो तो मेरी कॉल भी एक्सेप्ट नहीं करती। तो उसका फ्रेंड कहने लगता है कि मैं उसको जाकर सारी बात क्लियर करूंगा क्योंकि तुमने तो बोलना नहीं है। पर शैंग उसको मना कर देता है, कहने लगता है कि ऐसा करने की कोई जरूरत नहीं है, जब मैंने बताना होगा मैं उसको बता दूंगा। शैंग जो अब सब मीडिया वालों के सामने ये कह देता है कि चैंगची के साथ हमारा कोई भी रिलेशन नहीं है, अगर कल को चैंगची अपने आप को प्रूव कर देता है तो हम उसके साथ हैं। शैंग इस तरह की बातें करता है कि चैंग को भी थोड़ा सपोर्ट कर पाए और खुद को भी सपोर्ट कर पाए।
इसी के बाद वो चैंगची को कॉल करता है डिनर के लिए। दोनों बैठकर एक जगह पर डिनर कर रहे होते हैं और चैंगची उसे थैंक्स कहने लगता है कि तुमने मेरी इतनी ज्यादा हेल्प की है। तो शैंग कहने लगता है कि कोई बात नहीं, तुम मेरे भाई हो, मेरे भाइयों की तरह हो, तुम्हें अगर कल को मेरी जरूरत होती है तो तुम मुझे कभी भी कॉल कर सकते हो, मैं हमेशा तुम्हारी हेल्प करूंगा। चैंगची उसकी बात सुनने के बाद वहाँ से चला जाता है और शैंग का फ्रेंड दिखाया जाता है जो गुशैन के पास आया होता है उसकी सारी बात को क्लियर करने के लिए और एक एक बात को बता देता है कि हमने ये सब शैंग के डैड के कहने पर किया है, ना कि हम खुद करना चाहते थे। यहाँ तक कि शैंग तो अभी भी चैंगची को फुल सपोर्ट करना चाहता था। उसकी ये सब बातें सुनने के बाद गुशैन कहने लगते हैं कि क्या मैं ऐसे ही शैंग के बारे में गलत सोचती आई। और फिर उसी ने उसको सुनने के बाद गुआन गुशैन को कॉल करने लगते और कहने लगते हैं कि अगर शैंग ने उसकी हेल्प नहीं करनी थी तो इस तरह उसको लोगों के सामने बुरा भला भी ना कहता। गुशैन कहने लगते हैं कि नहीं नहीं, उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया, बल्कि उसकी मजबूरी थी ये सब कुछ करना। पर गुन उसकी एक भी बात नहीं सुनती और गुशैन जल्दी से अपनी सिस्टर के पास जाने लगते पर शैंग का फ्रेंड उसे रोक लेता और कहने लगता है कि अभी वो गुस्से में है तो इसलिए तुम्हें उसके पास नहीं जाना चाहिए। गुन दिखाई जाती है जिसके पास जो कुछ होता है वो चैंगची को देने के लिए लेकर जाने लगती है, पर उसकी मॉम रोक कर कहने लगती है कि क्या तुम पागल हो गई हो। तो गुन कहने लगती है कि मैं उसकी हेल्प करना चाहती हूँ, पर उसकी मॉम आगे से कहने लगती है कि तुम उसकी हेल्प करना चाहती हो पर उसने तो तीन सौ मिलियन डॉलर देने हैं, क्या तुम दे पाओगी। गुन ये सुनने के बाद कहती है कि मॉम आप क्यों नहीं उसकी हेल्प करती। पर उसकी मॉम कहने लगती है कि तुम्हें पता है तुम्हारे डैड की डेथ के बाद मैं तो पता नहीं कंपनी को कैसे चला रही हूँ और घर को भी मैंने बहुत मुश्किल से चलाया हुआ है, ये बात मैंने तुम्हें कभी भी नहीं बताई थी। गुशैन जो घर पे बैठकर शैंग का वेट कर रही होती है पर उसका मैसेज करने का भी दिल कर रहा होता है कि मुझे उसे मैसेज पर ही सॉरी कर देनी चाहिए। फिर कहती है कि नहीं नहीं मुझे फेस टू फेस सॉरी करनी चाहिए और फिर कहने लगती है कि ये सॉरी करना कितना मुश्किल है। और तभी उसे शैंग का मैसेज आता है कि आज रात मैं घर पर नहीं आ पाऊंगा तो तुम मेरा वेट मत करना और सो जाना। और दूसरी तरफ चैंगची दिखाया जाता है जो अपने विला को छोड़कर जा रहा होता है अपनी मॉम के साथ, क्योंकि उनकी कंपनी के बैंकरप्ट होने के साथ साथ उनका विला भी उनके पास नहीं रहा था, यहाँ तक कि उसके पास एक पैसा भी नहीं रहा था और वो अपने विलेज में शिफ्ट होने के लिए जा रहा होता है। पर उसको पीछे से जाते हुए गुआन देख रही होती है और इस सब के पीछे यीफी होता है जो ड्रिंक करते हुए बहुत खुश हो रहा होता है कि जो मैं करना चाहता था वो मैंने कर लिया। और चैंगची हर जगह पर जॉब ढूंढने के लिए जाता है, अपनी प्रोफाइल वगैरह वहाँ पर देता है, पर वो लोग उसके डैड का नेम पढ़ने के बाद उसे रिजेक्ट कर देते हैं क्योंकि उसके डैड की वजह से उनकी कंपनी गई थी, इसलिए उसको रखने के लिए कोई भी तैयार नहीं होता। इसी सबसे सैड होकर वो घर की तरफ जा रहा होता है। तभी उसे एक कॉल आती है जिस पर कहा जाता है कि आपके यहाँ पर अभी भी जॉब करने के लिए तैयार हैं। चैंगची तो खुश हो जाता है कि हाँ हाँ मैं तैयार हूँ और वो जॉब डिलीवरी की जॉब होती है। और शैंग जो अपनी कंपनी में हार्डवर्क कर रहा होता है अपने फ्रेंड्स के साथ साथ, और चैंगची अपनी लाइफ को चला रहा होता है डिलीवरी की जॉब कर करके। और जैसे ही किसी के घर डिलीवरी देने के लिए जाता है उसकी हॉबीज वगैरह को भी अपनी डायरी में लिख लेता है और घर जाकर अपनी मॉम को वो डायरी दिखाने लगता है। कहने लगता है कि मॉम एक दिन आएगा हम फिर से पहले जैसे हो जाएंगे, हमारा विला हमारे पास वापस आ जाएगा, हमारी हर चीज हमारे पास वापस आ जाएगी। उसकी मॉम कहने लगती है कि मुझे अपने बेटे पर यकीन है, मेरा बेटा बहुत अच्छा है। और गुन दिखाई जाती है जो येफी के पास होती है। येफी उससे चैंगची के बारे में बात कर रहा होता है, पर गुन उसे कहने लगते हैं कि मुझे पता है चैंगची कुछ ना कुछ कर लेगा और वो वापस से कम कर लेगा। मेरी मॉम तो मुझे बार बार कह रही है कि मैं चैंगची को छोड़ दूं, पर मैं भी छोड़ूंगी नहीं क्योंकि मैं हमेशा उसके साथ हूँ। पर ये फिर उसकी बात सुनने के बाद कहने लगता है कि मैं तुम्हें एक बात बता दूं, चैंगची जो अभी जॉब कर रहा है ना, उस जॉब के लिहाज से उसको चार पाँच सौ साल लग जाएंगे अपने विला को वापस और अपनी कंपनी को वापस लेने में। और यहाँ तक कि उसकी सैलरी भी बता देता है कि पाँच सात हजार है। ये सुनने के बाद तो गुन वहीं पर चुप हो जाती है और सैड थोड़ी होती है। और फिर वो दोनों साथ में बैठकर सिंग करने लगते हैं। चैंगची अपनी फर्स्ट पे की मिलने के बाद गुन और अपने लिए एक मूवी की टिकट लेने के लिए जाता है और इतने में पीछे से गुन भी यीफी के साथ आती है वहाँ पर मूवी देखने के लिए। गुन तो चैंगची को नहीं देखती, पर यीफी जब आता है तो वो चैंगची को देखकर कहने लगता है कि ये तो तुम्हारा हस्बैंड है ना, चलो जाकर उसे बुलाते हैं। पर गुन उसे रोक देती है और कहने लगती है कि नहीं नहीं उसे छोड़ो, हम चलते हैं। ये कहकर वो उसे वहाँ से ले जाती है। और शैंगशी अपने ऑफिस में दिखाया जाता है, उसके सामने उसके दोनों दोस्त भी बैठे होते हैं। शैंगशी पूछने लगता है कि लड़कियों को क्या चीज पसंद होती है, मुझे गुशैन को क्या देना चाहिए। उसका फ्रेंड तो पता नहीं कौन कौन सी उल्टी ब्रांड्स के बारे में बताने लगता है। शैंग कहने लगता है कि तुम्हारे ये सारे ब्रांड मैंने बंद करवा देने हैं। ये सुनने के बाद वो उसे कहने लगता है कि तुम्हें ना गुशैन को बुके देने चाहिए, लड़कियों को फ्लावर्स बहुत अच्छे लगते हैं। शैंग को तो उसकी ये बात अच्छी लगती है। चैंगची दिखाया जाता है जो गुआन से मिलने के साथ साथ उसे वो टिकट भी देने के लिए आता है और गुआन को कॉल करके बाहर बुलाता है। गुआन तो उससे इतने अच्छे से बात नहीं कर रही होती, पर चैंगची जब बातें वगैरह करने के बाद उसे मूवी की टिकट देने लगता है और साथ ही साथ गुआन को कहता है कि तुम्हें अंदर जाना चाहिए, काफी ठंड हो रही है, तुम्हें कहीं सर्दी ना लग जाए। गुआन तो उसकी ये बात सुनने के बाद फौरन वहाँ से चली जाती है। चैंगची को थोड़ा अच्छा नहीं लगता और घर में जाने के बाद उसको यीफी की सारी बातें याद आ रही होती हैं कि वो अब कभी भी कम बैक नहीं कर सकता। और साथ ही साथ उसने ये भी बता दिया था कि वो विलेज में शिफ्ट हो गया है और गुआन उससे मिलने के लिए उसके विलेज में भी आती है, यहाँ तक कि उसके घर पर भी जाती है। घर पर तो कोई नहीं होता, पर उसके पूरे घर को देखती है और उसकी इतनी बुरी कंडीशन को देखकर वहाँ से चली जाती है। और फिर गुआन से बात करने के लिए वांग आई होती है और वांग तो साथ साथ गुआन से चैंगची को छोड़ने का कह रही होती है। और ये सब बातें कॉल पर गुआन की मॉम भी सुन रही होती है जो वांग ने उन्हें कॉल की होती है, क्योंकि वांग को गुआन की मॉम ने ही भेजा था गुआन से बात करने के लिए। पर गुआन अपनी बात से नहीं मुकरते, कहने लगती है कि नहीं नहीं मैं उसको नहीं छोड़ूंगी। अब गुआन की मॉम को इस बात का तो पता लग गया था कि गुआन इतनी आसानी से चैंगची को तो छोड़ने वाले नहीं है। वो चैंगची को कॉल कर देते और कहने लगती है कि मैं तुमसे मिलकर गुआन और तुम्हारे बारे में बात करना चाहती हूँ, क्योंकि अब तुम दोनों को शादी कर लेनी चाहिए। और इसी की कॉल के बाद वो गुशैन को भी कॉल करती है। गुशैन को कहती है कि तुम भी अपनी सिस्टर के पास आ जाना, उसने रो रो कर बुरा हाल किया हुआ है। और चैंगची जो गुआन की मॉम से मिलने के लिए तैयार वगैरह होकर आता है। शैंग दिखाया जाता है जो घर की तरफ गुशैन के लिए बुके लेकर जा रहा होता है और यहाँ चैंग गुआन की मॉम के साथ दिखाया जाता है। गुआन की मॉम पहले कोई बात कहती, इससे पहले वो उसे टी पीने को कहती क्योंकि उसकी मॉम ने टी में कोई ड्रग वगैरह मिला दिए थे। चैंग तो बात सुनने के बाद जल्दी से उस टी को पी लेता है और फिर इतने में वहाँ पर गुशैन भी आ जाती है। गुशैन जब चैंग।
चैंगची को देखती है तो उसे हाई कहती है और अपनी मॉम से पूछती है कि गुन कहाँ पर है, मैं उससे मिलने के लिए आई हूँ। पर आगे से उसकी मॉम कहती है कि गुन तो नहा रही है, तुम यहीं पर आकर बैठ जाओ। उसको चैंगची के बराबर में बिठा देती है और जब मेड पानी लेकर आती है तो मेड के आगे अपना पाँव कर देती है, जिसकी वजह से वो पानी गुशैन के ऊपर गिर जाता है। और गुशैन की मॉम कहने लगती है कि अंदर जाकर गुन के कपड़े पहन लो। ये सुनकर गुशैन गुन के रूम तक आ जाती है और गुन जो नहा रही होती है उससे पूछने लगती है कि गुन मैं तुम्हारे कपड़े लेने के लिए आई हूँ, क्या तुम ठीक हो? गुन कहती है कि हाँ मैं ठीक हूँ, एक ड्रेस मेरा बेड पर पड़ा हुआ है, तुम वही वाला पहन लो। और उसके ड्रेस को पहनने के बाद जैसे ही वो चैंगची के सामने आती है, चैंगची जो ड्रग की हालत में होता है उसको लग रहा होता है कि ये गुशैन नहीं बल्कि गुएन है। वो गुएन समझकर उसके पास आ रहा होता है। गुशैन पूछने लगती है कि क्या हुआ है चैंगची तुम्हें, पर चैंगची उसे कुछ नहीं बोलता, उसे किस कर लेता है और उसे धक्के से जब पकड़ के किस कर रहा होता है बाकी सब लोग भी वहाँ पर आ जाते हैं और गुशैन भी उसे अपने से दूर कर देती है। और गुआन जैसे ही देखती है तो वो चैंगची को आकर एक थप्पड़ लगाती है और ये सब खड़े होकर शैंगशी की मॉम भी देख लेती है। जैसे गुशैन शैंगशी की मॉम को मॉम कहती है पर आगे से शैंगशी की मॉम कहती है कि मैं तुम्हारी मॉम नहीं हूँ, मेरी कभी भी डॉटर इन लॉ ऐसी नहीं हो सकती। और गुआन जो बाहर जाती है उसके पीछे पीछे चैंगची भी चला जाता है और गुआन की मॉम और वांग तो एक दूसरे को देखकर खुश हो रही होती क्योंकि उनका प्लान काम कर गया था। और शैंगशी की मॉम बाहर जाकर शैंगशी से कहती है कि एक सेकंड के अंदर गो फैमिली के घर पर आओ। शैंगशी तो पूछा होता है कि क्या हुआ है, पर उसकी मॉम कुछ नहीं बताती और कहने लगती है कि तुम घर पर आओ तुम्हें यहाँ पर सब पता लग जाएगा। तीनों यहाँ पर बैठे होते हैं। गुशैन तो बस उनके पास खड़ी रोई ही जा रही होती है क्योंकि उनको तो गुशैन पर यकीन ही नहीं होता। वांग तो उसको कड़वी कड़वी बातें कर रही होती है पर गुशैन की मॉम उसे चुप करवा लेते हो, कहने लगती है कि तुम्हें ऐसे नहीं बोलना चाहिए। वांग तो ये भी कह देती है कि ये तो चैंगची को पहले से लाइक करती है। गुशैन की मदर इन लॉ कहने लगती क्या मतलब ये पहले से लाइक करती है। इस बात पर गुशैन की मॉम भी कहती है कि हाँ हाँ ये पहले से लाइक करती है पर इतना कोई बात नहीं थी, पर ये नहीं पता था कि ये लोग अभी भी एक दूसरे को लाइक करते हैं। इस बात पर तो और भी शैंग की मॉम को गुस्सा आ जाता है। इतने में वहाँ पर शैंग भी आ जाता है और आकर अपनी मॉम से कहने लगता है कि मॉम ये कौन होते हैं हमारे घर की बातों में बोलने वाले, चलो हम अपने घर पर चलते हैं, वहाँ जाकर हम बात करेंगे। ये कहकर वो गुशैन को वहाँ से लेकर चला जाता है और धक्के से कार में बिठाकर लेकर जा रहा होता है। दूसरी तरफ वन दिखाई जाती है जिसके पीछे पीछे चैंगची आ रहा होता है। चैंगची से कहने लगता है कि मेरा यकीन करो मेरा कोई भी ऐसा रिलेशन है जो तुमने मेरा गुशैन के साथ देखा है, पता नहीं मुझे क्या हो गया था। पर गुआन को तो उस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं आता। और ये दोनों जब आपस में लड़े होते हैं पास से ही शैंग की कार भी गुजर जाती है और गुआन तो उसे बातें सुनाकर वहाँ से जा रही होती है। पर चैंगची जैसे उसके पीछे भागता है उसकी टक्कर कार से हो जाती है जिसकी वजह से उसका एक्सीडेंट हो जाता है। ये देखकर तो गुआन रोने लगते हैं उसके पास आकर और शैंगशी जो गुशैन को घर पर ले आता है अपने और आकर कहने लगता है कि क्या तुम्हारे पास कोई बात है जो तुम मुझे कह पाओ। पर गुशैन आगे से कुछ भी नहीं बोलती। शैंग उसे कहने लगता है कि तुम मुझे अपना मोबाइल दे दो।
और जब गुशैन नहीं दे रही होती तो शैंग उससे जबरदस्ती उसका मोबाइल पकड़ लेता है और कहने लगता है कि तुम्हें अब इसकी जरूरत नहीं है। और साथ ही साथ अपनी मेट को बुलवा कर कहता है कि इस पर सख्त नजर रखना, ये कहीं पर भी बाहर अंदर ना आए, क्योंकि अब शैंग को उसकी मॉम की कॉल आई थी कि जल्दी से हमारे घर पर गुशैन को लेकर आओ, इसीलिए वो वहाँ से चला जाता है गुशैन को छोड़कर। और गुशैन उसके जाने के बाद रोने लगते हो, कहने लगते है कि शैंग मैं तुम्हें सब सच बताना चाहती हूँ, पर मुझे लगता है कि तुम मेरी बात पर यकीन नहीं करोगे और ना ही मैं चैंगची को हर्ट करना चाहती हूँ। और शैंग जो अपने मॉम डैड के पास पहुँच जाता है और अपने मॉम डैड के साथ साथ अपनी सिस्टर को देखकर कहने लगता है कि मॉम आप पहले बता देती कि आपने इतने खानदान को इकट्ठा करना है, मैं भी फिर शादी के इंतजाम कर लेता और साथ ही साथ सबके लिए गिफ्ट वगैरह भी ले आता। ये बात जब हंसते हुए कह रहा होता तो उसकी माम कहने लगती है कि गुशैन कहाँ पर है। शैंग कहने लगते है कि मैं उसको घर पर छोड़ आया हूँ, मुझे पता है यहाँ पर आपने उसको उल्टी सीधी बातें ही सुनानी है और आप जो भी उसको सुनाना चाहते हो वो मुझे सुना सकते हैं, मैं सब सुनने के लिए तैयार हूँ। ये सुनकर तो उसकी मॉम इतना डांटने लगती है कि तुम कौन होते हो। तो शैंग कहता है कि मेरी अभी भी वो वाइफ है, मैं जो मर्जी करूँ जो मर्जी ना करूँ। उसके डैड भी उसको साथ साथ बहुत ही डांटने लगते हैं। शैंग जो अपने मॉम डैड को बता देते हैं कि हाँ मुझे पहले से पता था कि वो चैंगची को लाइक करती है, पर जब मैं उसको लाइक करता था तो मैंने उसको अपना लिया। तो उसकी मॉम कहने लगती है कि हम फिर भी उसको तुम्हारी वाइफ समझकर उसकी बहुत ज्यादा केयर करते रहे। तो शैंग कहते हैं कि हाँ मैंने ही उससे मजबूर किया था, वो तो मुझसे शादी नहीं करना चाहती थी, जब मैंने आपसे कहा था कि मैं उससे शादी करना चाहता हूँ तो उसकी मॉम कहती है कि मुझे तो तुम पर यकीन था कि तुम उससे शादी करना चाहते हो, तुम उसको लाइक करते हो। पर शैंग कहता है कि उस दिन मैं जानबूझकर उसके साथ लेटा हुआ था ताकि उसकी मॉम मुझसे शादी करवा दे, और उसकी मॉम ने मुझसे ऐसे शादी नहीं करवाई बल्कि मैंने तो उन्हें पैसे दिए थे। उसके तो सिस्टर कहने लगती है कि भाई आपको क्या हो गया है, आपने ऐसी लड़की से शादी क्यों की। तो शैंग कहता है कि मेरी मर्जी, मैं जिससे मर्जी शादी करूं। इस बात पर तो उसके डैड को बहुत ही गुस्सा आ जाता है और साथ ही साथ उसके डैड पता नहीं कहाँ से गुशैन की रिपोर्ट्स वगैरह भी ले आते हैं और वो कहने लगते हैं कि अब तो हमारा कोई ग्रैंड सन भी नहीं है। यह सुनकर तो उसकी मॉम और भी हो जाती है, कहने लगती है कि उसने हमारा ग्रैंड सन भी नहीं रहने दिया, हमारे ग्रैंड सन को भी मार दिया। तो शैंग कहने लगता है कि इतनी बड़ी क्या बात हो गई, अगर आप लोगों को ग्रैंड सन ही चाहिए तो मैं आप लोगों को एक नहीं बल्कि दो दो ग्रैंड सन ला दूंगा, बस आप लोगों ने मेरी वाइफ को कुछ नहीं कहना और उसके हिस्से की जो भी आप मुझे पनिशमेंट देना चाहते हो वो मुझे आप दे सकते हैं। उसके डैड तो ये सुनकर कहने लगते हैं कि घुटनों के बल बैठ जाओ। शैंग भी बात सुनकर कहते हैं कि हाँ ठीक है, और पीछे जाकर अपने डैड के सामने घुटनों के बल बैठ जाता है। और गुशैन दिखाई जाती है जो घर पर बैठकर बस शैंग के आने का वेट कर रही होती है। और शैंग जब गुशैन का मोबाइल देखता है उस पर चैंगची की बहुत ज्यादा कॉल्स आई होती हैं। उस कॉल्स को देखकर शैंग को काफी गुस्सा आता है और वो जब अपने रूम में जाता है तो गुशैन उसको देखकर कहने लगते हैं कि शैंग मैंने तुम्हें कुछ कहना है। पर शैंग कहने लगता है कि मैं तो सोया भी नहीं हूँ और सोना भी है, चलो फिर भी तुमने कुछ कहना और एक्सप्लेन करना चाहती हो तो ठीक है तुम बोलो, मैं सुन रहा हूँ, बहुत टाइम है। और गुशैन जो उसके पास आकर बस उसे सॉरी कहती है। ये सुनकर तो शैंग हंसने लगता है, कहने लगता है कि बस तुमने यही कहना था। पर दिल ही दिल में शैंग सोचा होता है कि तुम मुझे कोई और बात कह दो ना, मैं उस तुम्हारी बात पर भी यकीन कर लूंगा, बस तुम कुछ कहो। पर गुशैन जब कुछ नहीं बोलती, बस उसको सॉरी के अलावा कुछ भी नहीं आ रहा होता, तो शैंग तो उसको बहुत ज्यादा डांटने लगता है, कहने लगता है कि तुमने अपने आप को समझा क्या हुआ है, मुझे तो लगा था कि तुमने चैंगची को छोड़ दिया है, और उस पर बहुत ज्यादा चीखने लगता है, यहाँ तक कि ये भी कह देता है कि तुम्हारे में तो दिल भी नहीं है। गुशैन अभी भी उसको समझाने की कोशिश कर रही होती है कि चैंगची ने मुझे फोर्सफुली किस किया है, ना कि मैंने उसे किस किया है, और मुझे नहीं पता उसको क्या हुआ था, पर मेरी इसमें कोई भी गलती नहीं थी। पर शैंग तो उसकी बात सुनने को तैयार नहीं होता, कहने लगता है कि तुम बहुत बुरी हो। ये कहकर वहाँ से चला जाता है और गुशैन वहीं पे गिर जाती है। शैंग जो रोज ही गुशैन के साथ नहीं सो रहा होता बल्कि उसे सेपरेट सो रहा होता है। मेड भी उसे सुबह में पूछने लगते हैं कि आपके और गुशैन के दरमियान क्या हुआ है जो आप दोनों सेपरेट सो रहे हैं, पर वो मेड को कुछ भी नहीं बताता, कहता है कि तुमने गुशैन पर अच्छे से नजर रखनी है। ये कहकर वो वहाँ से चला जाता है और रास्ते में जाते हुए फिर से गुशैन के मोबाइल पर चैंगची की कॉल आती है। चैंगची की कॉल अब की बार शैंग उठा लेता है। चैंगची कहने लगता है कि शैंग चलो अच्छी बात है तुम ही हो, मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि मैंने ही गुशैन को किस किया था, ना कि उसने मुझे किया था। पता नहीं मुझे उस टाइम पर क्या हो गया था, मुझे गुशैन में गुआन नजर आ रही थी, इसी वजह से ये सब कुछ हुआ है, वरना मैंने ऐसा कुछ भी नहीं करना था। पर शैंग को तो उसकी बात पर भी यकीन नहीं होता, कहने लगता है कि वो मेरी वाइफ है, मैं खुद सोच लूंगा मुझे उसके साथ क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। ये कहकर उसकी कॉल तो कट कर देता है और हमें शैंग की मेड दिखाई जाती है जो गुशैन के लिए खाना ला रही होती है। तभी वो देखती है कि गुशैन तो नीचे पड़ी होती है, उसके सर पर भी चोट लगी होती है। इसके बाद शैंग को कॉल आती है गुशैन की हालत का बताने के लिए और शैंग तो ये सुनते साथ ही जल्दी से हॉस्पिटल में आता है और जल्दी से जाकर ऑपरेशन रूम में देखने लगता है। पर गुशैन का तो ऑपरेशन चल रहा होता है, उसकी हालत बहुत क्रिटिकल होती है। और फिर आकर मेड से पूछने लगता है कि मैंने तुम्हें कहा नहीं था कि उसका अच्छे से ख्याल रखना। तो मेड बताने लगती है कि जब मैं उसके लिए खाना लेकर आ रही थी तो मुझे गिरी हुई मिली, मुझे लगता है उसने ऊपर से छलांग लगाई है। ये सुनकर तो शैंग को और भी गुस्सा आ जाता है और उस पर इतना चीख रहा होता है कि तुम्हारी वजह से अगर मेरी वाइफ मर गई तो। इतने में उसके दोस्त भी आ जाते हैं और वो शैंग को साइड पर करने लगते हैं, कहने लगते हैं कि अभी भी गुशैन का ऑपरेशन चल रहा है, बस यही दुआ करो कि वो बच जाए। शैंग तो वहाँ डोर पर लगकर बस गुशैन की बातें याद कर रहा होता है, खुद को ही कह रहा होता है कि मैंने ही उसके साथ गलत किया, मुझे उसे इतना कुछ नहीं कहना चाहिए था। और रो रो कर तो उसने अपना बुरा हाल किया होता है। जैसे ही डॉक्टर ऑपरेशन रूम से बाहर आते हैं, डॉक्टर से जाकर शैंग जल्दी से पूछने लगता है कि मेरी वाइफ कैसी है, तो डॉक्टर कहते हैं कि उसकी हालत ठीक नहीं है। शैंग कहने लगता है कि क्या मतलब उसकी हालत ठीक नहीं है, क्या वो कभी भी ठीक नहीं होगी? तो डॉक्टर कहने लगते हैं कि ऐसा भी कह सकते हैं, अगर वो होश में ना आई तो वो कभी भी होश में नहीं आएगी। ये कहने के बाद डॉक्टर तो वहाँ से चले जाते हैं और शैंग वहीं पर गिर जाता है और रोने लगता है। और दूसरी तरफ गॉन दिखाई जाती है जो यीफी के साथ होती है और ऐसा लग रहा होता है गॉन को तो बिल्कुल भी अब चैंगची की फिक्र नहीं है। और शैंग जो गुशैन के पास होता है उसके लिए उसका फेवरेट खाना लाता है और कहने लगता है कि गुशैन मैं तुम्हारा फेवरेट खाना लेकर आया हूँ, उठकर खा लो ना, अपनी आंखें खोलो। पर गुशैन उसको आगे से कोई भी रिस्पॉन्स नहीं करती क्योंकि वो कोमा में होती है। फिर शैंग उससे कुछ बातें वगैरह करने लगता है, कहने लगता है कि जब मैं तुम्हें इतना कुछ कह रहा था तो तुम्हें मुझे मारना चाहिए था, जैसे तुम मुझे पहले मारकर समझाती थी कि तुम गलत हो, उसका हाथ पकड़कर खुद को मारने लगता है और कहता है कि तुम्हें मुझे ऐसे ही मारना था ताकि मुझे थोड़ी अक्ल आती और वहीं पर उस पर ही सर रखकर सो जाता है। और सुबह जब होती है तो उसे चेक करने के लिए डॉक्टर आते हैं। डॉक्टर कहते हैं कि बस इसको होश में आने की जरूरत है। ये कहकर उसका चेकअप करने के बाद वो वहाँ से चले जाते हैं और उनके जाने के बाद शैंग गुशैन के फोरहेड पर किस करता है और यहाँ चैंग जो हॉस्पिटल में एडमिट होता है वो अपने उसी गिफ्ट को पकड़ के बैठा होता है जो गुआन ने दिया था। और शैंग का फ्रेंड जब उससे मिलने के लिए आता है तो चैंग को ऐसे देखकर वो वहीं से चला जाता है और शैंग रोज ही गुशैन का काफी अच्छे से ख्याल रख रहा होता है। चैंग के पास वाला जो पेशेंट होता है उसके पास जब नर्स आती है तो उसे कहने लगती है कि आपने ये वाली टी पीनी है। इससे चैंग को भी सब याद आ जाता है कि इस हालत से पहले।